तीन दो पाँच, पाँच एक छः, चार तीन सात। कितने लोग इसको कर लेंगे बताओ? कुछ लोग तो कह रहे होंगे ए हमारा बचौआ करता है इतना बड़ा, तो हमारे पाँच आठ साल का लड़का है वो कर ले, ये का हमका सिखावत है। कोई बात नहीं, आपको आता है, सब्र रखिए, तसल्ली रखिए, आपको आता है। ठीक है, अगर आपको आता है और आप फिर भी यहाँ रुके हैं तो मान लो कि आप मैथ सीखना चाहते हैं, हम्म, इसको कर लेंगे बताओ? अच्छा ये भी तो तुम्हें पता है, मूवी में भी तो तुम्हें पता होता है क्या होगा, लास्ट में हीरो हीरोइन जीत जाएंगे, उनकी शादी हो जाएगी, शुरू बीच में मार होगी, लड़की का बाप मानेगा नहीं, लास्ट में ही लड़की का पिता उस लड़के के साथ शादी करवा देगा। तुम्हें पता रहता है ना कि किसी भी पिक्चर में कभी भी फिल्म में कभी हीरो मरता नहीं है, तुम्हें पता है ना, फिर भी तो देखते हो, क्यों देखते हो? हम्म? शादी में जाते हो तुम्हें अच्छे से पता है कि वही सब रस्म होगी, जयमाल होगा, वहां प्रोग्राम होगा, इधर उधर का लेना देना जो भी चीजें हर जगह वही होता है, फिर भी तुम बैठे रहते हो रात भर, क्यों देखते हो? पता तो रहता ना यही होगा, देखे तो हो कभी ना कभी ना, तो फिर, फिर भी देखते हो। तो वैसे आता है फिर भी देखो, आता है फिर भी देखो ये सब। पाँच तीन आठ, दो दो चार और चार तीन सात, सात दो एक तीन चार दो। देखिए मेरा मतलब सिर्फ आपको इसमें आज तैयार करना क्लास के लिए, बुरा ना माने, बस देखें। ये था वो जोड़ जो बिना हासिल के होता है। उम्मीद है कि हर कोई इसको कर लेगा। इसका आंसर कमेंट करना। अब आगे नेक्स्ट पार्ट पे आगे बढ़ते हैं। दिख रहा है? देखो अब ये वो तरीके का जोड़ है जिसमें हासिल आता है। तीन दो सात पाँच एक तीन, ये हासिल वाला जोड़ है, ठीक है, समझना यहाँ पे। ये सात पांच बारह, देखो बारह ऐसे लिखा जाता है ट्वेल्व, इसमें टू डिजिट होता है, ये वंस प्लेस होता है, टेंस प्लेस, ठीक है, इकाई दहाई। तो जो इकाई अंक है यानी वंस प्लेस वाला, उसको यहां लाके लिख देते हैं इसको। और जो ये एक ही बच रहा था ना भैया, ये दहाई अंक वाला यानी टेंस प्लेस वाला, ये अगले के आने वाली गिनती के चुरकी पे आके बैठ जाता है, यहीं ऐसे चुप्पे से। अभी दोनों जोड़ते हैं, दो एक तीन और एक हासिल चार और ये तीन तीन छह, ये आ गया छह सौ बयालीस। सभी को समझ में आया? ये था हासिल वाला जोड़। एक बार मैं एक भैया और बताऊंगा, मुझे पता है अधिकांश लोग को आता है, फिर भी आपको बने रहना है यहाँ पे, ठीक है।
जिनको मैथ सीखना है वो टाइम देंगे, जाएंगे नहीं। चलो आगे चलिए, देखिए इनको कर लेंगे, बहुत आसान है, वेरी इजी है। फाइव टू सेवन, नौ चार कितना होगा, तेरह, नाइन फोर थर्टीन। और देखो यहाँ पे कोई प्रकार का कैरिया हासिल नहीं बचा है, क्यों? क्योंकि पाँच दो सात, सात सिंगल है, अकेला है, इसके आगे पीछे कोई नहीं है, तो इसमें कोई हासिल हासिल का लफड़ा नहीं है, उधार उधार कुछ नहीं होगा, कुछ भी नहीं। तो नौ चार तेरह तीन, इसमें देखो भाई थर्टीन, ये डबल है, जोड़ी है इनकी, तो एक परानी यहाँ आ जाएंगे, एक परानी यहीं रह जाएंगे, ठीक। तो जोड़ी है तो इनको लाके यहाँ लिख दिए और ये सिंगल वाले बचे हैं, ठीक है। तो अब जो हासिल वहां बच रहा था वो लाके इसके खोपड़ी पर रख देंगे अगले वाले के। हम्म, अब ये सेवन फाइव कितना होगा जानते हो, ट्वेल्व, ट्वेल्व वन थर्टीन, थर्टीन का फिर थ्री और फिर वन बचा इसके खोपड़ी पे आ गया, फोर थ्री सेवन यानी चार तीन सात और एक हासिल आठ। बोलो सही है? विनोद सोनी, ज्योति कुमारी, मधु गुप्ता, प्रिंसी यादव, हीना खातून, प्रभति, आर के यादव, अमन, पूर्णिमा, पूजा, पूजा राठौर। ये अलग अलग हैं भाई, एक ही नाम के कई बच्चे हैं। देखिए अभी अधिकांश लोग भाग जाएंगे, मुझे पता है, अभी पंद्रह मिनट के बाद ज्यादा से ज्यादा लोग भाग जाएंगे। क्यों? क्योंकि वही लोग हैं जो एक बार जोश आता है उनको, बस हम सीखेंगे मैथ, उसके बाद फिर दो दिन बाद ठंडा, फिर फिर दो साल बाद फिर इंक्वायरी करेंगे। हमारे यहाँ मैं बताऊं 2020 में इंक्वायरी करते करते 2023 में आके क्लास ज्वाइन किए, तीन साल सोचे हैं, मतलब जवानी निकल गई, बुढ़ापा निकल गया, एग्जाम देने की उम्र निकल गई बहुत सारी, फिर आके ज्वाइन किए। क्यों? क्योंकि बच्चों को पढ़ाना है, पैदा हो गए हैं तो उनको सिखाना है, तो मुझे तो मैथ आनी चाहिए। हम्म, तो ये था वो जोड़ जो हासिल वाला और बिना हासिल वाला। अब बात करेंगे जीरो, जीरो का जोड़। अब जीरो का जोड़ देखिए, ऐसे कुछ क्वेश्चन जिनमें जीरो आता है, ठीक है। शून्य का एक अपना अलग रोल है, समझिए।
थ्री में ज़ीरो ऐड करेंगे थ्री, पाँच तीन आठ, और ये पाँच तीन आठ। यहाँ पे क्या सीखा कि शून्य को किसी भी संख्या में जोड़ने पर संख्या पर कोई फर्क नहीं पड़ता, वही आता है। ठीक है, मैं बार बार बता रहा हूं, आज की क्लास में जोड़ना घटाना आप सीखेंगे, प्लस क्लास के लिए मोटिवेट होंगे कि आप मैथ सीख सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे अगर आप हाई फाई देखना चाहते हो तो फिर आप तीसरी चौथी क्लास से जुड़ोगे तो वहां प्रतिशत, सिंप्लीफिकेशन, प्रॉफिट लॉस और ये सब टॉपिक आ जाएंगे तब तक। ठीक है, चलो इनको जोड़ेंगे, सात दो नौ पाँच एक छः, ये अलग तरीके का जोड़ है पिछले वाले से, इसमें जीरो है क्योंकि हम उनको सिखा रहे हैं जिनको कुछ नहीं आता है, जिनको आता है उनके लिए तो यहाँ कोई जगह नहीं। देखो तीन में जीरो ऐड करेंगे तो तीन ही रहेगा, जीरो में जीरो को जोड़ेंगे तो जीरो ही रहेगा, और नौ तीन बारह। समझ में आया? ये था क्या जोड़ना। छापो भैया, छापो। मनीष जाट, बतमान रिटर्न्स, शैलेश कुमार, प्रवती माझी, भीम यादव, संगीता, पूजा प्रिंसी, पंकज। तो ठीक है, इसमें और ज्यादा क्वेश्चन करें क्या, क्या मतलब है, नहीं ना? हाँ, इसको आप लोग कर लेना, इनको कर लेना, इनको कर लेना, फट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से। आइए इसी में लगे हाथ एक और बात करते हैं कि जब ये तीन लाइन में होता है तब कैसे होता है। तीन लाइन में, ये चाहे तीन लाइन में हो या पांच लाइन में हो, वैसे ही होता है। दो एक तीन और तीन ये कितना होगा, छह। कितना होगा, छह। इसमें छह में देखो कोई हासिल नहीं क्योंकि ये सिंगल है। अगर सिंगल नंबर है नाइन तक है जीरो से लेकर तो उसमें कोई हासिल नहीं बचता है। अब ये तीन दो पाँच और तीन ये आठ, यहाँ पर भी कोई हासिल नहीं। दो एक तीन और तीन में जीरो ऐड करेंगे तीन ही रहेगा। चार तीन सात और तीन दस, है ना, समझ गए ना? तो ये कितना प्यार से जुड़ गया। एक और देख लो, इसको आप लोग खुद से कर लेंगे ऐसे, चाहे ये कितने भी नंबर हों आप इन्हें ऐसे करेंगे जैसे मैंने बताया। ठीक है, हम आपको जीरो से सिखा रहे हैं तो हम सब कुछ बताएंगे, कुछ भी नहीं छोड़ना इसमें।
नबी नंबर पे संपर्क करो बाबू, नंबर पे कांटेक्ट करो, ठीक है। आगे बढ़े। तो ये था जोड़ना। आ, जोड़ने में बहुत कुछ होता है, ये तो सिंपल सा जोड़ना बताया। अब अगर हम इसमें बात करें कि अंडर रूट तीन में पांच जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये भी जोड़ना ही है। हाँ, अगर हम बात करें रूट सत्ताईस में ये घनमूल तीन चार तीन को जोड़ें तो क्या होगा, ये सब पढ़ाएंगे आगे चल के। अभी ये जोड़ना इसके बाद इसमें सूट नहीं करेगा आपके लिए। ये तो वही हुआ ना क्या कि मेथी गोले खिला के जहर पिला दिया, है ना। तो ऐसा नहीं करने वाले, नहीं गड़बड़ हो जाएगा। इसके बाद ये चीज नहीं, अभी टॉपिक टॉपिक स्टेप स्टेप चलेंगे। आइए, तो अब घटाना, घटाना, ठीक है, सब्सट्रैक्शन। आइए सबसे पहले साधारण सा सवाल, साधारण प्रश्न, मतलब सिंपल क्वेश्चन जो आसानी से इजी वे में सबट्रैक्ट हो जाए। उधार वाला छोड़ो अभी नहीं कर लेंगे, ये बहुत सिंपल है। देखिए फोर से थ्री सबट्रैक्ट करेंगे, चार में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा, एक। इसको बचपन में हम लोग ऐसे पढ़ते थे, चार में से क्या घटाना है, तीन घटाना है। चार लाइन खींच लिया, तीन लाइन काट दिया, कितना बचा, एक लाइन, इसका मतलब एक। कितने लोग ऐसा सीखे हैं? याद आ रहा थोड़ा बचपन? हम्म, हम लोग तो भैया बोरिया लेके जाते थे, अपना झोला लेकर के अलग बैठ के अपना बोई में खचा खचा के जोड़ते थे और कॉपी में लिख लेते थे, समझ रहे हो। आजकल फर्श पे बैठने वाले, टेबल पे बैठने वाले लोग कहाँ खिंचाएंगे। तीन एक चार, दो एक तीन, तीन दो पाँच। अरे बहुत दिन की बात नहीं, आज के पंद्रह सत्रह साल पहले तक चलता था, मतलब हमारे यहाँ स्कूल अब बंद हो गया, अब नए जमाने के स्कूल आ गए, सब बंद हो गए पुराने वाले। तो ये आया समझ में। अगला कर लेंगे, ऐसे सभी कर लेंगे ना, ये बातें समझ पा रहे हैं कि नहीं, भले मुझे ये बताओ, सभी को समझ में आ रहा है? हम्म, उम्मीद है कि मैथ सीख जाओगे ना, पूरी गारंटी है कि आप मैथ सीख जाओगे। बस क्लास को आपको पूरा देखना प्यार से, जितना आप यूट्यूब पर सोशल मीडिया पर रील देख देख के ऐसे बर्बाद करते हो टाइम ना, अगर उसका थोड़ा सा हिस्सा यहाँ टाइम दे दोगे हम सिखा देंगे। हम्म, चलो ये भी सिंपल सा है, इसको भी कर लेंगे। आज हम वही पढ़ा रहे हैं जो आपको आता है, लेकिन आपको फिर भी पढ़ना है। तीन एक में से एक गया, कितना है भैया? दो। ये देखो हासिल वाला बन जा रहा है, इनको थोड़ा चेंज करो। अभी हम हासिल वाला नहीं बता रहे हैं, इनको पाँच कर लो, मान लो पाँच में से तीन गया दो, सात में से जीरो सात, नौ में से पाँच चार। सभी को आ रहा है? हम्म, अभी वो भी बताएंगे, माइनस प्लस जब सब हो तब वो भी बताएंगे, सब्र रखो। अभी ये बताएंगे, ये बताएंगे तीन चार तीन प्लस माइनस इक्कीस माइनस अठारह, ऐसे ऐसे ये सब करेंगे अभी सिंप्लीफिकेशन सरलीकरण में, ठीक है। इनको कैसे काटेंगे, इनको कैसे सिंप्लीफाई करके ऐसे लिखते हैं, वो सब बताएंगे, तसल्ली रखिए, ठीक है। समझ रहे हो ना मेरी बात? वो सब होगा। आइए देखिए, तो ये क्या हो गया, आपने जोड़ और घटाना सीख लिया। अभी नहीं, अभी घटाने में तो एलकेजी वाला लेवल सीखे हो, और आप हो टेट सीटेट सुपर टेट वाले लेवल के पढ़ने वाले, यूपीएससी वाले, है ना। तो हमारा ये पर्पज है छोटी-छोटी चीजों बताने का कि आपको ये लगे कि हम कुछ छोड़ नहीं रहे हैं, हम बिल्कुल शून्य से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो जिनको मैथ नहीं आती है, ये बिल्कुल छोटा-छोटा चीज दो दिन में खत्म हो जाएगा, एक दिन में। उसके बाद आप लाइन पे आ जाएंगे अपने टॉपिक पे, फिर आपको ये नहीं लगेगा कि हाय दैया कुछ छूट गया, कुछ छूटा नहीं, फिर समझ रहे हो, तो कुछ छूटने वाली बात नहीं है। आइए अब घटाने में नेक्स्ट लेवल का अगला लेवल सेकेंड मान लो घटाने में, बताइए। देखिए इसमें थोड़ा अलग है, थोड़ा सा अलग है, जल्दी से सबट्रैक्ट करके बताओ कितना आएगा, कितना आएगा। देखिए इसमें उधार वाली बात हो गई, कैरी वाली। आगे बढ़े, मैथ से डर नहीं लगता, यहां पर आने वालों को मैथ से मोहब्बत करवा दी जाती है, समझ रहे हो। और मोहब्बत के बाद कुछ दिन बाद उनकी शादी भी करवा दी जाती है, किससे? मैथ से। तो इसलिए आप कुछ दिन आओ तो देखो ना, डर नहीं लगेगा यहाँ मैथ से।
आइए देखिए कैसे। टू से फाइव सब्ट्रैक्ट करना है भैया, दो से पांच नहीं घटने वाला साधारण तरीके से, तो क्या करेंगे पता है? मैथ वाले मानते बहुत हैं, कल्पना में बहुत जीते हैं, हाँ, सूखी रोटी भी खा जाते हैं कि दाल है मेरे साथ में। चलो देखो कैसे, तो हम इनको मान लेते हैं कि ये दो में इधर पड़ोसी से उधार ले लिया, इसको बारह बना दिया, कितना बना दिया? ट्वेल्व। अब ट्वेल्व से फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे, बारह में से पांच को घटाएंगे, सात आएगा। कितना आएगा? सात आएगा। ठीक है, यहां पे सात लिख दिया। लेकिन मानने से ही तो जिंदगी चलती नहीं है, रियलिटी में तो झांकना ही पड़ता है। ये हो गया, एक काम तो हो गया। अब इसमें से एक उधार दिया था तो ये कम हो गया, ठीक है, ये मान के चलते हैं। तो ये चार बचा है, चार में से एक गया तीन, चार में से एक गया कितना? तीन, इतना हो गया। अब देखो तीन में से चार तो घटेगा नहीं, फिर क्या करेंगे? आगे से उधार लेंगे। तो भाई इनसे उधार लेते हैं, चार से इसको बनाते हैं तेरह, थर्टीन से फोर घटाएंगे कितना आएगा? नाइन। हम्म, नाइन यहां लिख देंगे। अब हमारा काम हो गया, इनको हटाओ। आजकल दुनिया ऐसे चलती है, सिर्फ अपने गर्ज से। काम हो गया, उनको हटाओ। इसमें से एक उधार लिया था तो इसको मानते हैं एक कम हो गया है, तो ये तीन बचा है, तीन में से दो गया एक, कितना? एक। वो नहीं सैंतीस आया, बोलो समझ में आया? थोड़ा सा भी आया, एकदम रच्ची भर आया, कमेंट करो ईमानदारी के साथ, आया कि नहीं? अगर दो परसेंट भी आज आपको आ गया ना तो आप उम्मीद बना लो कि आपको मैथ आ जाएगी। सिर्फ यही चीजें अगर आपको आ गई, कुछ लोगों को लग रहा होगा कि हमको तो आती है, ये सब तो आता है, काहे को देखें। तो मैंने कहा ना, शादी में गए हो कभी? तुम्हें पता है कि वही रस्म होगी जो पुरानी फलाने की शादी में हुई थी, फिर भी क्यों देखते हो? क्या मिलता है तुम्हें? कुछ मिलता है नहीं ना, फिर भी जाते हो ना। तो वैसे तुम्हें आता है, फिर भी देखो ये सब मूवी देखते हो, उसमें पता है लास्ट में हीरो हीरोइन की शादी हो जाएगी, हाँ हीरो कभी नहीं मरने वाला, फिर भी मूवी देखते हो। तो वैसे देखो इसको भी, तभी कुछ मिलने वाला है। इनको घटा लेंगे, कर लेंगे। फोर से थ्री सब्ट्रैक्ट होगा, वन आएगा, कितना? वन। हम्म, फाइव से नाइन जाएगा, कितना आएगा? फाइव से नाइन जाएगा नहीं, पड़ोसी से उधार लेगा इधर से, तो ये कितना बन जाएगा? फिफ्टीन। कितना बन जाएगा ये? फिफ्टीन। अब पंद्रह में से नौ गया, कितना आएगा? छः। कितना आया भैया? छः।
अब ये जो लिखा था काल्पनिक नंबर, इसको हटा दो। देखिए ये तीन इसको उधार दिया था, हाँ? अपने पास नहीं खाने को चले हैं बुझाने को, कैसे बात है, वैसे है कि तीन तो खुद नहीं घट रहा नीचे, फिर भी क्या किया था, उसको उधार दिया था। अब ये बचा है दो, कितना दो, अब दो में से पांच तो घटेगा नहीं, फिर क्या करेंगे, फिर पड़ोसी से उधार लेंगे, ठीक है। तो फिर पड़ोसी से उधार लेंगे तो इसको मान लेंगे कि ये बन गया कितना, तेरह नहीं बन गया थर्टीन, बारह बन गया, क्योंकि ये ऑलरेडी एक उधार दे चुका है, ठीक है। तो बारह में से पांच गया सात। अब देखो इनको हटा दो काल्पनिक नंबर जो बनाया था, इसमें से अब उधार इसको दिया था, ये बचा है सात, सात में से नौ तो फिर नहीं घटेगा, फिर इधर से उधार लो पड़ोसी से, तो सात क्या बन जाएगा सत्रह, सत्रह में से नौ गया आठ, नौ आठ सत्रह होता है, हम्म नौ आठ सत्रह होता है कि नहीं भाई? हाँ होता है। तो कितना है, सत्रह में से नौ गया आठ। देखो ये इसको एक उधार दिया था, ये आठ बचा है, आठ में से पांच घटाओगे, सॉरी तीन घटाओगे पांच आएगा, अट्ठावन सात सौ इकसठ। आया समझ में? देखिए एक बार मैं फिर बोल रहा हूं, जिनको मैथ सीखना है वो क्लास को पूरा देखेंगे, बीच में छोड़ के नहीं जाएंगे। हम मानते हैं कि आपको ये सब आता है, फिर भी आप इतना टाइम सोशल मीडिया पर और फालतू जगह बर्बाद करते हैं। आज आप टाइम दे के जाएंगे, लास्ट में आपको लगेगा कि आपने कुछ नया सीखा, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ जो आप सोच रहे हो वही होगा, कुछ नया भी सिखाएंगे बीच में भी, देखना। तो ये चीजें कर लोगे नॉर्मली, चलो ठीक है, घटा लो फटाफट, चलो फटाफट सब ट्रैक करो भाई, चलो कर लोगे ना, बढ़िया। तो ये क्या था, जोड़ना घटाना, हासिल वाला भी कर लिया। हम्म अभी हम आपको ये भी सिखाएंगे जनाब, क्या कि जब चार यक्स वाई से आप तीन यक्स वाई घटाओगे तो क्या आएगा, ये भी घटाने में सिखाएंगे। नौ यक्स स्क्वायर वाई से जब तुम यक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर घटाओगे तो क्या आएगा, ये भी सीखोगे आप। हाँ बेसिक मैथ में ही अभी है, ये भी बेसिक मैथ में है। जब ये भी सीखोगे अभी, ये भी, इसको घटाएंगे तो क्या होगा? बेसिक मैथ में सिर्फ जोड़ घटाना ही नहीं पढ़ना है, सब कुछ पढ़ना है आगे चल के अभी, ठीक है। बृहत कोण, संपूर्ण कोण, न्यून कोण, अधिक कोण, यानी straight angle, acute angle, obtuse angle, reflex angle, complete angle, ये सब भी पढ़ना है उसी में। त्रिभुज के बारे में पढ़ोगे, त्रिभुज छह प्रकार के होते हैं, आयत, वर्ग, वृत्त सब पढ़ना है। लेकिन अभी शुरुआत है, जब बच्चा पैदा हुआ है छोटा सा तो पहले एलकेजी में ही पढ़ता है, है ना। तो ये मान के चलो स्टेप बाय स्टेप। पूनम जी बिल्कुल क्लास बंद नहीं होने वाली है जब तक हम रहेंगे इस धरती पे। देखो एक बार जाके लौट आए हैं, पता ही नहीं तुम लोग को। चलो तो ये बात समझ गए सभी। अगली क्लास डीएलएड वाली है और मुझे लगता है कि जोड़ घटाना हो गया है। कुछ क्वेश्चन दे दें, आप लोग करेंगे जो इंटरेस्टेड हैं। अब बाकी जिनको आता है कोई बात नहीं है। एक बार मैं फिर से बता दूं जल्दी से, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। ध्यान से स्क्रीन देखिए। ये नया बैच शुरू हुआ जिसका नाम है विंटर बैच। आज पार्ट वन है। ये बैच यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री होगी, इसका कोई पेमेंट नहीं करना है। यानी जो आप लोग तीन महीने का हजार पंद्रह सौ जमा करते थे, कुछ नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, क्लास को लाइक और शेयर करना है बस। और जबरदस्ती शेयर करना है अपने सभी दोस्तों को, अपने घर परिवार के लोगों को, भले वो देखें या ना देखें, सभी को भेजना है। स्टेटस में भी लगाना है व्हाट्सएप पे, हम देखेंगे कौन कौन लगाता है, ठीक है। बिल्कुल लाज शर्म छोड़ करके कि हाँ ये तो जोड़ घटाना बिल्कुल शुरू से सिखा रहे हैं, किसको दिखाएं, आया गजब बेइज्जती है, हाँ? तो बेइज्जती छोड़ करके शेयर करना है। और ये बैच के लिए आपको रात नौ बजे लाइव जुड़ना है, इसकी रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी यूट्यूब पर। हमारी कोशिश है कि आप लोग अधिक से अधिक संख्या में यूट्यूब पे लाइव आएंगे। इसकी रिकॉर्डिंग बिल्कुल बाद में नहीं मिलेगी इस बैच की, याद रखिएगा, कान खोल के सुन लीजिए। तीन क्लास की मिलेगी शुरू में बस, उसके बाद नहीं मिलेगी। हम नहीं जानते आपके क्या क्या काम करना है, हमारी जिंदगी में बहुत सारा काम है, सारा काम छोड़ के आएंगे अगर आपको सीखना है, और फ्री सिखाएंगे। सारा काम छोड़ के आइए लाइव आप, ठीक है। रात नौ बजे लाइव आइए, बिल्कुल सीधा सीधा। विंटर बैच में बिल्कुल शून्य से सिखाएंगे। ये बैच आपके DElEd, CTET, BEd, TET, SSC, UPSC, NEET, JEE, all other exam सबके लिए। कोई ऐसा परीक्षा नहीं इंडिया में जो होती हो जिसमें ये मैथ काम ना आए।
क्योंकि भैया बेसिक सिखाएँगे ना, बेसिक सबका वही होता है। अरे कोई प्रकार की बिल्डिंग बनेगी या झोपड़ी बनेगी, ज़मीन पे ही बनती है, नींव सबकी वही होती है। होती है कि नहीं? बताओ। अब ये जोड़ घटाना, मैंने पाँच में तीन जोड़ा आठ हुआ है तो क्या यूपी जो यूपीएससी वाले होंगे उनके लिए बारह होगा क्या? हाँ यूपी ट्रिपल एस वालों के लिए सात होगा क्या? नहीं होगा ना? हाँ नीट जेई वालों के लिए क्या पाँच में तीन जोड़ने पर अठारह होगा? आठ ही होगा सबके लिए ना? तो जब हम शुरू से स्टार्ट किए हैं तो सब चीज़ें आपको जो सिखाई जाएँगी वो सब के लिए होंगी। ठीक है? तो ये भ्रम अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि हम किस परीक्षा वाले हैं। आप किसी भी राज्य से हो इंडिया के, हर किसी के लिए। जैसे एक छोटा सा क्वेश्चन आपसे मैं करूँ कि अगर संख्या 1820 का हम 10 परसेंट बोलें क्या होगा? बताओ। बताइए, आइए बताता हूँ। 1820 का 10 परसेंट मतलब ऐसे 10 बटा सौ, दो ज़ीरो दो ज़ीरो कट गया, एक सौ बयासी। यानी अगर हमारे पास 1820 रुपए है, हम कहें कि जो सब क्वेश्चन कर लेगा उसे 10 परसेंट दे देंगे, यानी उसे एक सौ बयासी रुपए दे देंगे। अब चाहे आप यूपीएससी के कैंडिडेट हैं या आप एसएससी के हैं या आप रेलवे का ग्रुप डी देते हैं या आप बीएड सीटेट के स्टूडेंट हैं, 1820 का 10 परसेंट सबके लिए एक सौ बयासी ही होगा। तो ये मत कहना कि हमारे लिए है कि नहीं है, समझ गए ना? आप कोई भी पढ़ाई कर रहे हो, ये 1820 का 10 परसेंट सबके लिए वही होगा, कुछ अलग उत्तर नहीं होगा। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि जो इस बैच में क्लास पढ़ाई जाएगी वो सबके लिए होगी। आप किसी भी प्रकार के कैंडिडेट हैं, किसी भी परीक्षा के लिए हैं, ठीक है। कॉपी पेस्ट ना करें कोई। अगली क्लास 10 बजे से होगी। तो मेरा यही कहना है कि आप लोग डेली रेगुलर क्लास में आएँ और जुड़ें और पढ़ें। आज आपको मैंने जोड़ घटाना पढ़ाया है। क्या पढ़ाया है? जोड़ घटाना पढ़ाया है। इसके आगे गुणा भाग, गुणा भाग के आगे आपको भिन्न, सरलीकरण यानी सिंप्लीफिकेशन, वर्गमूल घनमूल, ठीक है, करड़ी वगैरह, और फिर परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, और वो क्या साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, आयत, वर्ग, त्रिभुज, वृत्त, घन, ये सब पढ़ेंगे, घन घनाभ, सब कुछ होगा, ठीक है, एक तरफ से। लेकिन इसकी रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी बाबू ना, इसकी रिकॉर्डिंग यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। चलो इनको कर लोगे ना, ये सब आप लोग कर लीजिएगा, वैसे फालतू है मुझे लगता है ये सब देना कि नहीं। हम्म।
एप्लीकेशन के जो बच्चे हैं उनकी लाइव क्लास एक नवंबर से चलेगी, उसकी तो बात ही ना करो, वो तो अलग चीज़ है। मतलब दूसरी बैच की, ये बैच तो मैंने फ्री चलाया यूट्यूब पे, इसमें कोई पैसा नहीं लगेगा, लेकिन आपको लाइव आना है, लाइव के अलावा बाद में मिलेगा भी नहीं। इनको घर से कर लीजिएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये बैच आज ही शुरू हुआ है भीम यादव। आज क्या पढ़ेंगे? आज साथियों टॉपिक है गुणा और भाग। एक चीज आप ध्यान रखिएगा कि हम बिल्कुल जीरो से मैथ का एक नया बैच शुरू किए हैं, तो इसमें हम बिल्कुल जीरो से पढ़ाएंगे, सिखाएंगे आपको, पढ़ाएंगे नहीं सिखाएंगे। और आपको आता होगा काफी चीजें इनमें, फिर भी आपको क्लास को पूरा देखना है। सेम उसी तरह से जैसे आप शादी विवाह में जाते हो, आपको पता है कि वही सब प्रक्रिया होगी, सात फेरे जयमाल वगैरह वगैरह, फिर भी तुम जागते हो पूरा रात ना, वैसे बिल्कुल। और मूवी में पता होता है कि लास्ट में हीरो हीरोइन एक हो जाएंगे गहरी मोहब्बत में, कभी हीरो मारा नहीं जाएगा, कितनी भी लड़ाई हो, चाहे बीस लोग लड़े एक साथ, फिर भी मूवी देखते हो। तो वैसे ही गुणा, गुणा क्या होता है बताइए। प्रीति जी कमेंट आ रहा है आपका, रचना, भीम, प्रिया, राजकुमार, बलाई, भूपेश, मोनिका, मोहित, आरिफ, जितेंद्र, एमडी शाहनवाज, रेखा यादव, सृष्टि मौर्य, नेमपाल सिंह, दर्श सिंह, आरिफ, अंश, संभवी मिश्रा, सनाज परवीन, और भी बहुत से बच्चे जुड़े हैं, सभी का नाम पॉसिबल नहीं है, तो शुरू करें। देखिए क्लास शुरू होने में दो चार मिनट लग जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। चलिए गुणा, गुणा क्या होता है? व्हाट इज मल्टीपल? क्या होता है भाई गुणा? जब किसी एक ही संख्या अथवा अंक में उसी संख्या अथवा अंक को एक या एक से अधिक बार, सॉरी यहां पर दो या दो से अधिक बार लिखा जाएगा, ठीक है, दो या दो से अधिक बार क्या करें? गुणा करें, गुणा ना करें जोड़ें, ठीक है, दो या दो से अधिक बार जोड़ा जाता है तो उसे गुणा कहते हैं। संख्या अथवा अंक को जितनी बार जोड़ा जाता है उतनी ही बार उसका गुणा किया जाता है। गुणा को फलाने चिन्ह से दिखाते हैं। आओ देखो यहाँ पे, जैसे अगर पांच को हमने जोड़ा कितनी बार, यहां पे देखो चार बार, अगर पांच को हम चार बार जोड़ते हैं तो बीस होगा, जोड़ के देखो भाई, पांच पांच दस, पांच पंद्रह, पांच बीस। चाहे इसको हम ऐसे जोड़ें और चाहे हम पांच को चार बार जोड़े हैं तो चार में गुणा करें बीस, ये दोनों प्रक्रिया में सेम आता है, ठीक है।
अगले 20 मिनट बाद फिर सबका कमेंट पढ़ेंगे, तब तक हम बीच में किसी का कोई कमेंट नहीं देखेंगे। क्लास को पूरा एंड तक देखना है। अगर आपको मैथ सीखना है, याद रखना, अगर आपको मैथ सीखना है, हम्म, जिंदगी में कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। अगर स्वर्ग की इच्छा रखते हो तो पहले मरना पड़ेगा, तभी स्वर्ग मिलेगा, जीते जी नहीं मिलता है। सुने हो ना कि नहीं? तो जो लोग सोशल मीडिया पर ऐसे खिसका खिसका के रील देखते हैं, अपना टाइम बर्बाद कर रहे हैं, उतना टाइम अगर यहां दे दोगे आज तो बहुत अच्छी बात है। आइए, तो ये समझ में आया। इसी तरीके से अगर हम बी वाला बात करें, दूसरा एग्जाम्पल 13 प्लस 13 प्लस 13, ये जोड़ लीजिए 39 आएगा, 39। कितना आएगा? 39। अच्छा, हमने क्या किया, 13 को 3 बार जोड़ा, 13 को क्या किया, 3 बार जोड़ा। अगर हम यही काम करें कि 13 को 3 बार जो जोड़े हैं ना जोड़ करके 13 को 3 से मल्टीपल करें तब भी 39 आएगा। समझ में आया? यही गुणा है, यही गुणा की परिभाषा है। समझ गए ना? हम्म, पक्का समझ गए एकदम अच्छे से? चलो अच्छा, पक्का समझ गया सब ही ना एकदम अच्छे से? केहू का कोनो दिक्कत ना है ना? का भैया बुझान कि ना बुझानो? बुझाए है देखा। सी नंबर देखा, seven plus seven plus seven plus seven plus seven, कितनी बार जोड़ो पहले इनको, सात सात चौदह, सात इक्कीस, सात अट्ठाईस, सात पैंतीस, पांच बार है। कितनी बार है भाई साहब? पांच बार है। 1 2 3 4 5। एक काम करें हम, सेवन को अगर फाइव में गुणा कर दें तब भी पैंतीस आएगा। यही क्या है गुणा की परिभाषा। हम्म, बढ़िया समझ में आ रहा है? सचिन सेन, दिनेश, मोहित, प्रिंसी, ज्योति, एक्सक्लूसिव बॉय, आओ चलो आगे बढ़े। ठीक है, बढ़िया है, समझ गए इतना मस्त। चलो तो डेली क्लास की लिंक, पीडीएफ और आदि अपडेट के लिए हमें टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करिएगा, जरूर से जरूर करिएगा, कसम है उसकी। किसकी? जो समझ गए उन्हीं के लिए बस। चलो आओ देखो, ये कसम वसम तो मजाक में बोला, बाकी कुछ नहीं, मत करना। तुम्हें गरज होगी पढ़ना होगा तो कर लेना, नहीं पढ़ना होगा तो मत करना। चलो तो ये था गुणा की परिभाषा। अब बात करते हैं गुणा का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण अभिन्न अंग, वो क्या है देखना। अभिन्न अंग गुणा का क्या है?
जीरो का गुणा, मल्टीपल ऑफ, इसे रहेगा मल्टीपल ऑफ जीरो। सुनने ना, समझना है यहाँ पे। जैसे साथी मेरे पहला है कि फाइव का मल्टीपल जीरो से करेंगे तो क्या आएगा बताओ, कमेंट करो फटाफट जल्दी से बताइए, कहाँ मुँह ताक रहे हो, कुछ निकलने वाला नहीं इधर से। चलो बताओ। अच्छा जीरो का फाइव में करें तो क्या होगा भाई? हम्म बताइए, बताओ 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 बताओ। बहुत अच्छा, वेरी गुड। देखिए <clears throat> जो एकदम महानालायक होते हैं, समझ रहे हो, उनके लिए तुम कुछ भी कर लो महानालायक ही रहते हैं। फिलहाल ये एग्जाम्पल थोड़ा कम बैठा, ये जीरो है ना, चाहे इसको इधर से गुणा करोगे चाहे इधर से, ये क्या आएगा, जीरो ही आएगा। बिल्कुल वैसे समझ लो जैसे तुमने तरबूज देखा होगा सभी लोगों ने, खीरा भी देखे हो, खीरा ककड़ी, तो चाहे चक्कू तरबूज पे गिराओ, तरबूज चक्कू पे गिराओ, कटेगा तरबूज ही। तो जीरो चाहे इधरे रहे चाहे इधरे रहे, मतलब अगर है वो गुणा में तो आएगा जीरो ही, समझ रहे हो। तो ये जीरो आएगा, ये भी जीरो ही आएगा, समझ रहे हो। एक और चीज बताऊं गुणा के बारे में, देखो एक और बताओ कितना आएगा। <clears throat> बिना कुछ सोचे अगर कहीं भी कोई प्लस माइनस नहीं है, सिर्फ गुणा का चिन्ह है, तो आप जीरो लिख दो। अगर आपकी टीम में, आपकी संगति में एक महानालायक शामिल है तो सब लोग महानालायक हो जाओगे, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? <clears throat> अगर अगर मगर छोड़ो, चलो आगे बढ़ते हैं। सभी को समझ में आ रहा है? सभी बच्चे एक बार क्लास को शेयर कर देंगे, आज हंड्रेड प्लस पार हो जाए, फटाफट शेयर करें दबा के। चलो एक चीज और नहीं बताया, ये क्लास सिर्फ लाइव देख पाओगे, लाइव के बाद यूट्यूब पे नहीं रहेगी, सिर्फ शुरू की तीन क्लास रहेंगी बस यूट्यूब पे। इसलिए सारा काम धाम छोड़ के अगर पढ़ना है तो नौ से दस लाइव आओ, फ्री में पढ़ाएंगे। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए फीस है इसकी साल भर की, इसकी जगह पे जीरो, लेकिन आप नौ से दस पढ़िए आके लाइव। और ऐसी क्लास कभी पढ़ाया नहीं जैसा इसमें पढ़ाएंगे। इसको कोई बताएगा एनीवन? बताओ भाई फटाफट। चलो ठाकुर ऋषि चौहान बताइए, जवाब दीजिए, कितना आएगा? चलिए एनीवन?
संभवी समझ में आ रहा है? ज्योति, सचिन, वेरी गुड। चलो देखो यहाँ पर होगा क्या, तीन प्लस इनका गुणा होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, plus seven plus nine minus one, जितना प्लस प्लस है आपस में जुड़ जाएगा, तो तीन सात दस नौ उन्नीस, उन्नीस में से एक जाएगा अठारह आएगा, ये जीरो नहीं आएगा। देख लो वही हाल हुई, वही वही कौन बचपन वाली देखे थे कि नहीं, कबूतर उड़, चिड़िया उड़, मैना उड़, बीच में कोई बोल दिया हाथी उड़ तो उसको भी उड़ा दिया। हम्म, बिल्कुल उड़ा रहे हैं कुछ लोग। हमने यहाँ बताया जीरो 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 होगा तो यूं कह रहे हैं जीरो होगा, क्या ही कहूं मैं। हाथी मत उड़ाओ भाई, हाथी नहीं उड़ सकता है। तो अगर चार ठोरे में जीरो आया तो सब में जीरो ना आए भैया, देखा थोड़ा समझा। हम्म, जैसे देखो हाथी उड़ाने में कौन कौन शामिल है, संभवी, एमडी गुलाब, संजीत, मोनिका सिंह, मोनिका त्यागी, मोनिका तिग्या। चलो ठीक है, कर लो नकल। तो ये था क्या जीरो का गुणा। आगे आइए देखते हैं, अब थोड़ा सा इसमें आगे बढ़ते हैं। चूंकि हम बिल्कुल जीरो से सिखा रहे हैं, पढ़ा नहीं रहे हैं, तो इसमें आपको थोड़ा सब्र बना के रखना पड़ेगा। एक अंक का एक अंक में गुणा करेंगे, ठीक है, एक अंक का एक अंक में गुणा करेंगे। हम्म, लगभग हर कोई कर लेगा पक्का। अब बताओ, ये इतना छोटा सा सवाल हम दे रहे हैं कि सवाल भी शर्मा जाए, हाँ है ना, कर लोगे ना? कुछ लोग कह रहे होंगे इसको तो हमारा छोटका बेटुआ कर ले, हाँ इतना बड़ा तो हमारा लड़का है जो कर लेगा इसको, हमको पढ़ा रहे हैं इसको। कोई बात नहीं, अभी कुछ लोग के लड़का नहीं है जो उम्मीद में है, तो उनको भी थोड़ा मोटिवेट करिए कि कैसे हो गया भाई। चलो, अरे मतलब सवाल कैसे हो गया, लड़का नहीं उसको सबको जानते हैं। चलो देखो, <clears throat> क्लास शेयर नहीं कर रहे हो आप लोग ना, ठीक है मत करो। चलो देखो, सभी को टेबल आता है, पहले एक बार हाथ खड़ा करो कितने तक आता है, ईमानदारी के साथ, झूठ नहीं बोलना। हम टेबल की ट्रिक भी बताते हैं, अगर आपको पहाड़ा नहीं आता कोई टेंशन नहीं, पहाड़ा आप दस मिनट में याद कर लेंगे, दस मिनट में। पढ़ाते नहीं हम, सिखाते हैं ना, सिखा देंगे आप पहाड़ा बना लोगे, समझ रहे हो कि नहीं? हम आपको कोई चीज खरीदना नहीं बताते, रटना, हम आपको बनाना सिखाते हैं, बना लो आप। चलो देखो कैसे, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स और तीन अठे चौबीस। कुछ लोग सोच रहे होंगे इंग्लिश में काहे बोल रहा है, तुमको पता है? पहले हम ट्यूशन पढ़ाते थे, होम ट्यूशन स्टार्टिंग में, जब PVRstudy नहीं था, ये शुरुआत भी वहीं से हुई है। तो हम सीबीएसई बोर्ड वाले अपने स्टूडेंट से इंग्लिश में पहाड़ा बोलना सीखे थे। मतलब उसको नहीं लगा कि मैं सीख रहा हूं, लेकिन मैं उससे सुनते सुनते सीख गया कि इंग्लिश में कैसे बोलते हैं, क्योंकि मैं कभी इंग्लिश मीडियम में पढ़ा नहीं था। और मैंने इंग्लिश मीडियम वाले इतने बच्चों को ट्यूशन पढ़ा दिया, आईसीएसई सीबीएसई वालों को, कि उनके मम्मी पापा नहीं समझ पाए कि हम हिंदी मीडियम वाले थे। समझ रहे हो? ये होती है प्रैक्टिस, अभ्यास। मतलब उनके माँ बाप आज भी नहीं समझ पाए कि हम हिंदी मीडियम वाले थे। ये था एक अंक का एक अंक में गुणा। ठीक है, टेबल ट्रिक बताऊं, कितने लोग कह रहे हो? सिर्फ एक की ट्रिक बताऊंगा, बाकी आप कमेंट करोगे बाद में मिल जाएगा। ठीक है, जैसे देखो, अगर हमें सत्रह का पहाड़ा नहीं आता है तो हम आपको सत्रह का टेबल पढ़ने की ट्रिक बता रहा हूं, आराम से हर किसी को आ जाएगा। देखो कैसे, पहले आप एक का पहाड़ा लिखो, एक एक कम एक, एक दूना दो, एक तिहाई तीन, एक चौके चार, एक पंचे पांच। इतना समझ में आया तो एक बार हाँ बोल दो फटाफट। चलो बोलो बजरंग बली की जय। संख्या हो गई पूरी दस हजार, है ना? दस हजार स्टूडेंट आ गए ना आज, वेरी गुड। चलो देखो, बोलो ना मुंह से। चलो वन का हो गया। अब सेवन का टेबल लिखेंगे। देखो नाइन टेन तक, नाइन तक टेबल तो आपको आना चाहिए, नॉर्मली आप याद कर सकते हो। ठीक है, सात एक कम सात, सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सत्ता उनचास, सात अठे छप्पन। बढ़िया, कोई डाउट ना किसी को? हम्म, चलो हम पढ़ा रहे हैं सत्रह का टेबल कैसे बनाएंगे। चलो देखो, आओ, चल भैया आजा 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 आजा। ये सत्रह ठीक है, इसमें कोई खतरा नहीं है। इसमें देखिए बीच के दो अंक को जोड़ लेंगे शुरू के, ठीक है, तो दो एक तीन, कितना? दो एक तीन, तो ये हो जाएगा चौंतीस। स्टार्टिंग के दो अंक को आप जोड़ लेंगे, तीन दो पांच, तो ये हो गया इक्यावन। देखते जाओ, बाद में पहाड़ा सर्च कर लेना गूगल पे, जो बनेगा वही होगा। सत्रह सत्रह फतह दूना चौंतीस, सत्रह इक्यावन, सत्रह चौका होता अड़सठ, आपकी अड़सठ बनेगा। देखो शुरू के दो अंक जोड़ो, चार दो छह, सत्रह पचे पचासी होता है, शुरू के दो अंक जोड़ो पांच तीन आठ, शुरू के दो अंक जोड़िए छह चार दस, बोलो बन रहा है कि नहीं? सत्रह छक्का एक सौ दो बन रहा है ना? हम्म, वैभव मिश्रा समझ में आ रहा है? मोनिका, अमन, पार्थ कुमार, जारीना खातून, लाइव है ये। चलो शुरू के दो अंक जोड़ो भाई, सात चार ग्यारह, शुरू के दो अंक जोड़ो आठ पांच तेरह, ए रुकना रे दादा, और लास्ट वाला छह, शुरू के दो अंक जोड़ो नौ छह पंद्रह, और सत्रह दामा एक सौ सत्तर, शुरू के दो अंक जोड़ो, वन में जीरो जोड़ोगे वन ही रहेगा। ये हो गया पहाड़ा खत्म। कितना आसान था। ऐसे तुम टेबल बना लो 99 तक का, कोई भी टेबल कभी याद नहीं करना पड़ेगा। ये तो था टेबल बनाना, अब हम आपको जुगाड़ बता रहे हैं इंडिया वाला। समझ में आ गया ना? किसी को कोई तकलीफ? सगुन आया समझ में? हिना खातून, अर्चना यादव, एक बार सभी हाँ बोलें फटाफट, और ये सेशन को लाइक करें बहुत जल्दी। एक बार बोलें आ गया यस। मैथ नहीं आती तो क्लास छोड़ के ना जाना, आए हो मेरी जिंदगी में तुम बाहर बन के, तो बने रहना ऐसे प्यार प्यार बन के, समझ रहे हो? जाना नहीं, मैथ सिखा देंगे, पूरी गारंटी है। चलो देखो कैसे। तो ये तो था टेबल की ट्रिक, अब मैं जुगाड़ बता रहा हूं। जुगाड़ देखो क्या है। जैसे मान लो कि अगर हमें गुणा करना है 95 में किसका, किसका, मान लो हमें इसमें 17 का गुणा करना है। अब चलो हमें पहाड़ा 17 का आता नहीं है, कैसे करेंगे पता है आपको? देखो 17 का 5 में गुणा करना है, हमें नहीं पता कि 17 का 5 में गुणा करने पर कितना आता है, तो हम ऐसे करेंगे 17 का 5 में ऐसे गुणा कर लेंगे, पांच सत्ते पैंतीस, हाफिल तीन, पांच एक कम पांच तीन आठ, पचासी आया, जान गए ना? यहाँ ला के रखो, सत्रह पच्चे पचासी का पांच हासिल आया आठ, आठ इसके खोपड़ी पर रख दो, समझे ना? अब 17 का गुणा 9 में करना है, हमें नहीं पता कि 17 का गुणा 9 में करने पे कितना आएगा, तो क्या करेंगे, 17 का गुणा 9 में कर लो, यहाँ नौ सत्ते तिरसठ, हासिल आया छह, नौ कम नौ छह पंद्रह, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन में आठ जोड़ दो एक सौ इकसठ, हम्म, एक सौ तिरपन में सात जोड़ेंगे एक सौ साठ, एक सौ इकसठ। बोलो ये जुगाड़ सही है ना? ये बिना टेबल याद किए बिना बनाए उसके लिए।
नीचे नंबर चल रहा है बाबू, कोई कॉपी पेस्ट ना करो, अमन कॉपी पेस्ट ना करो, नीचे नंबर चल रहा है, दिन में संपर्क करना। प्रिया शुक्ला समझ में आ रहा है? सलमान खान, सॉरी सलमा खान, कंफ्यूज हो गया थोड़ा। बीच बीच में थोड़ा एड ओड आएगा, उसको भी देखते जाइएगा, क्योंकि आप लोग फ्री पढ़ रहे हैं तो थोड़ा सा तो सहयोग करें। तो टेबल ट्रिक आ गया सभी को, चलो फिर आ गया तो फिर लगे हाथ, देख लेते हैं आगे। दो अंक का एक अंक से गुणा, ठीक है। देखो पहला पैंतीस गुणे सात, दूसरा उनतीस गुणे छह। हम आपको मैथ बिल्कुल जीरो से सिखा रहे हैं, ये मत भूलना। तो ऐसी दशा में आपको कुछ ऐसी चीजें भी सिखाई जा सकती हैं जो बहुत ही छोटी छोटी हैं। ए रे दादा रुक जा, तू भाग का को रहा है, धोखा मेरे साथ। चलो ठीक है, आगे बढ़े। क्या कहना है, बोला ना, काहे शर्माता, ससुरारी थोड़ी आया, शर्माना इतना, बोले रहा फटाफट। चलो तो सात बचे पैंतीस, हाँ पैंतीस, देखो इनकी जोड़ी बनी ऑलरेडी, तो भाई ये तो जोड़ी बनी है, सिंगल नहीं है। तो पैंतीस का जो पांच है ना, इनके लाख यहाँ लिखेंगे, और जो तीन है इसके खोपड़ी पे लिख देंगे, इनके खोपड़ी पे, ठीक। अब सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस में तीन जोड़ देंगे, क्योंकि हाफिल था वो, उसका जन्म सिद्ध अधिकार है, तो ये चौबीस। सभी को समझ में आया? बीच बीच में हाँ बोलते जाओ। One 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 triple one संख्या हो गई है, वेरी गुड। चलो यस बोलते जाओ फटाफट, बहुत दिन बाद ये संख्या देखने को मिली है। चलो इनका गुणा करेंगे, छह नवाई चौवन, चौवन भाई इनकी भी जोड़ी बनी, ये भी सिंगल नहीं है मेरे जैसे, देखो डबल नहीं है अभी। तो इनके एक परानी को यहाँ ला के रखते हैं, दूसरे परानी इनके बन जाते हैं हाफिल, ठीक। तो सिक्स नाइन या फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर का फोर यहाँ हो गया, फाइव हो गया कैरी, एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व में फाइव एड करोगे था कितना सेवनटीन, तो छह नवाई चौवन के चार हासिल आया पांच, छह दूना बारह पांच सत्रह, सही है ना?
आकाश शुक्ला समझ में आ रहा है? माला आ रहा समझ में? पूनम, प्रिंसी, महेश, मुनीष, मनीष, इसको बता दो लगे हाथ कितना आएगा सी वाले में, इतना तो दया करो ना थोड़ी हमारे ऊपर। आगे बढ़े, चलो ठीक है। आगे बढ़ने के पहले थोड़ा पीछे बढ़िए। कहते हैं जिंदगी को जीना है तो आगे देखिए, और जिंदगी को समझना है तो पीछे देखिए। तो पीछे देखो ना। ये क्लास यूट्यूब पे सिर्फ लाइव देख सकते हैं, उसके बाद यूट्यूब पे नहीं रहेगी। अगर आप पहले दिन जुड़े हैं तो 9 से 10 डेली लाइव आइए, 9 से 9:40 तक, ठीक है। सब कुछ छोड़ के आइए, पढ़ना है तो फ्री सिखाएंगे। 2000 रुपए की जो फीस होती साल भर का वो नहीं लगेगी, बिल्कुल फ्री। और हम आपको यूट्यूब पे सिर्फ 1.5 महीना में सिखा देंगे। हाँ, 1.5 से 2 महीना पूरा बेसिक खत्म, लेकिन लाइव आना पड़ेगा आपको। और नहीं आओगे बाद में नहीं मिलेगा, पक्का नहीं मिलेगा। और नहीं तो उसके बाद फिर ये वाला ऑप्शन है, हाँ उसके बाद फिर ये ऑप्शन है, नहीं आओगे तो। तो चाहे तो आप डेली लाइव आओ, नहीं आ सकते हो तो आप PVRstudy ऐप में जाके उदय बैच ज्वाइन करिए, उसमें भी यही मिलेगा सब अच्छे से, जो आपको अच्छा लगे। काजल रानी समझ में आ रहा है? ठाकुर ऋषि चौहान, आइए। अब हम 2 अंक का 1 अंक से गुणा कर चुके हैं, अब 2 अंक का 2 अंक से गुणा, बहुत मजेदार चीज मिल गया। देखो इसमें एक ट्रिक भी है। 2 अंक का 2 अंक से गुणा, देखो कैसे, समझो भाई साहब, इनका तुम्हें एक लाजवाब ट्रिक बताऊं मैं, एक लाजवाब ट्रिक बताऊं क्या होती है, समझो। यहां पे पहला स्टेप, अगर इनको हम ए बी और इनको सी डी मान लें, ट्रिक देखना, ट्रिक, टेबल वेबल का कोनो काम नहीं है, छोड़ दो, पुराना जमाना हो गया, वो स्मार्टफोन का जमाना आ गया। देखो कैसे, सबसे पहले स्टेप में आप बी और डी का गुणा करोगे। पहले स्टेप में क्या करोगे, बी डी का गुणा करोगे। दूसरे के स्टेप में ए और डी का गुणा करोगे और जोड़ दोगे। फिर बी और सी का गुणा करोगे, मतलब ए डी बी सी का गुणा करके जोड़ दोगे। लास्ट में ए सी का गुणा कर लोगे, बस खत्म खिलाड़ी। चलो देखो, बी और डी यानी लास्ट लास्ट इसका गुणा कर लो, पचम पच्चीस, पांच हासिल आया दो, तिरछा गुणा करो इनको, चार पंचे बीस और तीन चौक बारह, बीस में बारह जोड़ो बत्तीस, बत्तीस हसीलवा दो हो जाएगा चौंतीस का चार हासिल आया तीन, इनका गुणा करो चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह। कैलकुलेटर से करके मुझे बताओ फट से, सही है?
एक बार सभी कमेंट करो ये सही है हाँ या नहीं। कैलकुलेटर से कर लो भैया, 45 का 35 में अगर सही है। अरे भाई गड़बड़ है का यार कुछ, 45 का 35 कुछ छूटा है, एक मिनट रुको। चार तिहाई बारह और हासिल कितना आया था इसमें? अरे बारह तीन पंद्रह, कुछ गड़बड़ा गया क्या यार? एक मिनट रुको, कुछ गड़बड़ लग रहा है मुझे, ये ट्रिक क्या नहीं सही है ना ये? एक बार फिर से चेक करते हैं। पैंतीस पंद्रह पैंतालीस आ रहा है क्या ये? कहाँ गड़बड़ा है भाई? रुको, भागना नहीं, अगर कुछ गड़बड़ है तो उसका समाधान तुरंत होगा। देखो यहाँ पे पचम पच्चीस पांच, हासिल आया दो, तिरछा गुणा करके जोड़िए, पांच तिहाई पंद्रह। अच्छा ये पांच तिहाई पंद्रह, ये चार पंचे बीस, भैया पंद्रह और बीस जोड़ना बाबू पैंतीस आएगा। कितना? पैंतीस। पैंतीस दो सैंतीस के साथ हासिल आया तीन, कितना आया? तीन। एक बार जोड़ तो लो यार, पैंतीस दो हासिल सैंतीस के साथ हासिल तीन और चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह। सही तो आ रहा है ना? हाँ हमारा ट्रिक गलत थोड़ी हो सका था, वो तो थोड़ा गड़बड़ाई रहा ना इसे। सभी को समझ में आ गया? अनुज बात मत करिए बिल्कुल। आनंद कुमार सही हो गया बिल्कुल। देसी फार्मर बहुत बहुत वेलकम है जी आपका। सभी समझ में आता है ना एकदम मस्त। चला आगे बढ़ी, चला। आप सभी से एक मैं रिक्वेस्ट करूं, एक चीज मांगूं, छोटी सी चीज है, बताओ दोगे ना पक्का? हाँ <clears throat> देखो, अगर आपके घर में और भी फोन है, मम्मी पापा भैया भाभी किसी का ऐसा भी कोई फोन जिसमें इंटरनेट है लेकिन कोई यूज नहीं रखा है, तो उसमें भी आप इस क्लास को प्ले कर देंगे, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे कि इंटरनेट एक से कनेक्ट करके दो में ना चलाएं, चाहे भले ना देखें, ठीक है। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा हेल्प होगा, ठीक है। तो आप ऐसा जरूर करें, अगर आपके यहाँ वाईफाई लगा है, ब्रॉडबैंड है, आपके पास और भी डिवाइस हैं, तो फिर आप दो जगह चलाएं, तीन जगह करेंगे ना कितने लोग। और जो लोग इसका वीडियो बना के या फोटो भेजेंगे हमें, उनको एक सरप्राइज भी मिलेगा।
तो सभी को ये ट्रिक समझ में आ गया? चलो देखो आगे, तो ये ट्रिक समझ में आ गया, आगे बढ़े। 75 इसका मल्टीपल करना है 57 से। आइए समझिए, पहला स्टेप किनारे किनारे की नंबर का गुणा, तो पांच सते पैंतीस, हासिल आया तीन। दूसरा स्टेप में क्या करोगे साथी मेरे, इनका क्रॉस मल्टीपल करके जोड़ना है। सात सता उनचास, पचम पच्चीस, उनचास पच्चीस कितना आएगा, पचास पच्चीस चौहत्तर, पचहत्तर होता है तो ये होगा चौहत्तर। ओ सॉरी, हाँ सही तो है यार, हाँ चौहत्तर और तीन हासिल जोड़ दोगे सतहत्तर का सात, हासिल आया अब भी सात। अब इनको किनारे किनारे गुणा करो, सात पचे पैंतीस, पैंतीस पाँच चालीस, दो बयालीस। देखो सही है। नैन्सी कोई बुक की जरूरत नहीं है बेसिक के लिए। हम्म, नेहा यादव वाचिंग टाइम बढ़ा दीजिए। अच्छा बहुत अच्छा, काफी समझदार हैं आप, ऐसे ही समझदार लोग की तो जरूरत है हमें। चलिए आगे बढ़े, सी नंबर। तो ये ट्रिक समझ में आई तो एक बार हाँ बोल दो सभी फटाफट, नहीं समझ में आई तो ना बोलिए, जल्दी करिए। समझदार हैं आप, ऐसे ही समझदार लोग की तो जरूरत है। तो ठीक है, लगे हाथ आप इनका गुणा करके जल्दी बता दीजिए आधा मिनट में कितना आएगा। मैं बताऊं बहुत आसान है, मुझे टेबल वेबल नहीं आता, फिर भी बहुत ईजी है। देखो कैसे, आठ ढाई चौसठ का चार हासिल आया छह, और नौ अठे बहत्तर और तीन अठे चौबीस, ये हो गया आपका छह सात दो नौ। तो इसमें छह जोड़ देंगे तो हो जाएगा कितना, एक सौ दो का दो हासिल आया दस, नौ त्रिक सत्ताईस, दस सैंतीस। देखो सही है कि नहीं, दोनों सही है। कितनी जल्दी कर दिया ना, टेबल वेबल नहीं पड़ा थर्टी एट का। ये है गुणा करने की ट्रिक दो अंक की, क्योंकि गुणा है टॉपिक तो मैं इसको बता दे रहा हूं। तो आपने देख लिया दो अंक की संख्याओं को दो अंक की संख्या से कैसे गुणा करते हैं विद ट्रिक। अब बेसिक भी देख लो भैया, अब बेसिक भी देख ले सब लगे लगे हाथ। बेसिक में ऐसे करते हैं पहले, चार नवाई छत्तीस का छह हासिल आया, तीन और चार तिहाई बारह और तीन पंद्रह, ठीक है। फिर लास्ट वाली गिनती के नीचे क्रॉस कर देते हैं और दो नवा अठारह का आठ हासिल एक, दो तिहाई छह एक सात, ऐसे, ठीक है। और छः और ये पाँच आठ तेरह, हासिल एक, सात एक आठ और हासिल एक नौ। समझ में आया सभी को? किसी को कोई डाउट तो बताओ मुझे, एनी डाउट? कन्नू आपको PVRstudy सर्च करना है, बस सिर्फ PVRstudy सर्च करना है, मिल जाएगा, फिर कर दीजिएगा। बाकी शेयर भी होता है। हाँ, ज्यादा जानकारी के लिए, सीखने के लिए आप नंबर पे मैसेज करिए, बता दिया जाएगा। व्हाट्सएप नंबर नीचे चल रहा है स्क्रीन पर, ध्यान से देखिए, प्यार से देखिए, चल रहा है नंबर, ये देखो ना हम पकड़े हैं, ये है ना नंबर। तो ठीक है, बढ़िया है। किसी को कोई डाउट तो बता दीजिए मुझे, कोई तकलीफ नहीं ना? चलो, तो ये था दो अंक की संख्याओं का दो अंक की संख्या से ही गुणा करना। अब हम देखेंगे तीन अंक की संख्या का। तीन अंक गुणे दो अंक, बिल्कुल वैसे ही होता है, कुछ नया नहीं है, ऐसे ही होता है बिल्कुल। पहले चार से गुणा करेंगे पूरे में, तो तीन सौ सतासी में पहले चार से गुणा करेंगे, चार सते अट्ठाईस, हासिल दो, इसके खोपड़ी भी लिख दो, चार अठे बत्तीस, दो चौंतीस का चार, हासिल तीन, यहाँ लिख दीजिए, चार तीन बारह, बारह तीन पंद्रह, चार सते अट्ठाईस हासिल दो, चार अठे बत्तीस, दो चौंतीस हासिल तीन, चार तीन बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह सौ अड़तालीस। इसके नीचे क्रॉस करिए। फिर अब दो से गुणा करना है पूरे में, दो से गुणा करना है पूरे में, दो सात चौदह चार हासिल एक, दो अठे सोलह एक सत्रह, हासिल एक, दो तीन छह एक सात, ये सात सात चार। इनके नीचे कुछ नहीं लिखेंगे, लास्ट वाली गिनती के नीचे इनको जोड़ेंगे। आठ में कुछ नहीं है तो आठ ही, चार चार आठ, सात पाँच बारह, सात एक आठ, हासिल एक नौ।
उनतालीस का चौबीस वाले में कोई कह रहा है कुछ भूला है क्या? गधा होगा तुम एकदम, नालायक हो का? हाँ? फालतू का डिस्टर्ब करते हो? सही है, सब कुछ नहीं बोला है, कुछ आ जाते हैं इसे। ठीक है, हो गया। तो इसी तरीके से कितनी भी बड़ी से बड़ी संख्याओं का गुणा करना है वैसे कर लेते हैं। अगर मैं बताऊं तो एक और बता देता हूं, वैसे भाग वाला आज नंबर नहीं आया यार, जाने तो टाइम काफी हो गया। बड़ी संख्याओं का गुणा, ठीक है, इनको कैसे करेंगे जरा ध्यान से देखिए, मैं ये भी बता देता हूं। इसमें जिनको मैथ सीखना है, बार बार बोल रहा हूं, क्लास छोड़ के नहीं जाना है, ठीक है, ईमानदारी के साथ जुड़े रहना है। बस सिर्फ 40 मिनट नहीं दे सकते आप मैथ सीखने के लिए, बताओ क्या आप अपनी जिंदगी का 40 मिनट नहीं दे सकते गणित सीखने के लिए? आपको पता है गणित सीख करके अगर आपको सरकारी नौकरी ना भी मिली तो आप नॉर्मली ट्यूशन पढ़ा सकते हैं बच्चों को, महीने के आठ दस दस हजार आप आराम से कमा सकते हैं, जितना प्राइवेट जॉब में मिलता है। सिंपल सी बात है, समझ रहे हो ना? और बाकी तो अगर बड़े लेवल पे आप कुछ करते हैं तो लाखों कमा सकते हैं। आजकल इंडिया में ये बहुत अच्छा चांस है, समझ रहे हो? ये सिर्फ यूट्यूब पे लाइव चलेगी, लाइव के बाद इसकी रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी आपको, ओनली लाइव मिलेगी बस। तो तसल्ली रखें, देखते रहें अगर सीखना है तो। मोनिका बेसिक मैथ है, इसमें ट्रिक का कोई चांस नहीं है, वो तो मैं एक बता दिया रिझाने के लिए आप लोगों को बस, बाकी ये बेसिक है तो बेसिक ही सिखाएंगे पहले। साथियों आज का टॉपिक है भाग करना। क्या पढ़ेंगे आज? भाग। अनबी वंदना चौहान कमेंट आ रहा है, Pankaj Singh, Prince, attitude girl, Priya Shukla. अब पढ़ाई पे बात करेंगे, कमेंट नहीं पढ़ेंगे अगले 10-15 मिनट। आइए, तो आज का टॉपिक है भाग। टॉपिक है क्या? भाग, डिवीजन। वो भागना नहीं जो तुम भागते हो मैथ से, नहीं। अगर आप डेली क्लास में आते हैं ना तो हम आपकी मैथ से मोहब्बत करा देंगे, भागने की तो बात छोड़ो, अच्छी वाली मोहब्बत करा देंगे। आंखों में नींदे ना दिल में करार, और ये मैथ भी क्या चीज होती है यार, ऐसा कहोगे आप। चलो भाग में हम आपको कम से कम 7-8 टाइप का भाग बताएंगे, ठीक है। तो टाइप 1, जैसा कि मैंने शुरू में बताया है कि हम आपको ZERO LEVEL se सिखाएंगे, तो हम बिल्कुल जीरो से शुरू करेंगे भाग में भी। आ, देखो भैया एक ठीक एग्जाम्पल देखा सभी पहले ऐसे, ठीक है, मतलब समझने वाली बात समझिएगा, बाकी इसके नीचे भी चलूंगा। तो तीन सते इक्कीस, ठीक है, घटाने पर आता है दो। तो जिस संख्या से हम भाग करते हैं वो होता है भाजक, यानी जो संख्या से हम भाग करी थे उसका कहा थे भाजक। इंग्लिश में एक डिवाइजर कहा थे, का डिवाइजर। और जो ऊपर आता है मिलता है वो होता है भागफल, मतलब यही प्रसाद होता है वस्तु वाला। इंग्लिश में इसको क्वासिएंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वासिएंट। क्या बोलते हैं बाबू? क्वासिएंट। ठीक है, भाग को हम जीरो से सिखा रहे हैं, तो पहले इनके हाथ पैर तो बता दें, लड़का बच्चा कौन कौन थे, इनके दादा परदादा कौन थे ना। भाई भाग में क्या है, यही सब तो होता है ना। मेरी आवाज आ रही ना? ठीक है, चलो। नीचे जो बचता है इसको बोलते हैं शेषफल, और जिसमें भाग करते हैं इनको बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं वो, भाज्य। इनको बोलते हैं भाज्य। इंग्लिश में इसको डिविडेंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिविडेंड। इसको बोलते हैं डिवाइजर। स्पेलिंग में कहीं मिस्टेक होगा तो बता देना। लिखूं कि ना लिखूं, कहाँ लिखूं? चलो फटाफट इतना छापो, इतना छापो भाई, चलो बढ़िया। किसी को कोई डाउट? राय रूपाली आ रहा समझ में? कुलदीप सोलंकी, मीना, वेरी गुड, बहुत अच्छा भैया, वेरी वेरी गुड, बहुत अच्छा, कितने अच्छे हो आप लोग। अरे बेली बेली नहीं, मतलब वेरी वेरी गुड। छाप लिए तो बता देना कि हाँ मैंने छाप लिया। आगे बढ़ जाऊं, इंग्लिश में भी लिख दूं कहाँ? हम्म, डिविडेंड, ठीक है, और क्वासिएंट। आगे चलूं, हो गया, ठीक है। तो इसको हो गया क्लियर, बढ़िया, आगे बढ़े, ठीक है। आ, बाकी कर लोगे ना आप लोग, छाप लिया, चला, ठीक है। तो अब हम पहले प्रकार की भाग पे चलते हैं, ठीक है। इंग्लिश वाला मैंने बता दिया, लिख लीजिएगा, आप कहोगे तो इंग्लिश हम बता देंगे, फिलहाल अभी टाइम लगेगा और मुझे थोड़ा स्पेलिंग बहुत अच्छा क्लियर नहीं है। इसको डिवाइजर बोलते हैं, इसको डिविडेंड बोलते हैं, इसको क्वेशिएंट बोलते हैं, इसको रिमाइंडर बोलते हैं। इंग्लिश वाले इतना बताने से समझ गए होंगे वो। चलो तो टाइप वन में हम चलेंगे सबसे पहले। टाइप वन में ऐसी भाग जो बिल्कुल शुरुआत करती है, एकदम स्टार्टिंग मैथ की, ठीक है। देखो जैसे बाबू ये है सेवन, इसका भाग करना है ट्वेंटी वन में, तो एक के बार में अगर आप देखो तो ये पूरा पूरा कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, मतलब जीरो शून्य आ जाएगा, मतलब शेषफल जीरो आ जाएगा। कैसे? देखो ये पहली प्रकार की वो भाग है जो बचवा भी कर लेगा, छोटका वाला। हाँ आप लोग का ना, इसमें से अधिकांश लोग कहें तो वो तो समझ ही रहे हैं, मतलब जो टेबल में डायरेक्ट आ जाता है बिल्कुल फ्रंट पे। ये देखो है ना इक्कीस, तो सात का पहाड़ा पढ़ते हैं तो सात त्रिक इक्कीस, कितना, तीन बार जाता है इक्कीस, यानी जीरो शेषफल आ जाता है। ये वो प्रकार की भाग है जो बिल्कुल बिना किसी मेहनत के हो जाती है। हम्म चलो भैया एक दूसर का कर लो इसी तरीके से। जैसे मान लो बारह का किया और यहाँ बहत्तर, तो बारह छंग बहत्तर। इसको तो बिल्कुल one class L K G U K G वाला भी कर लेगा, लेकिन अभी रुकना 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 भैया, जाना नहीं कहीं, हाँ? क्योंकि हम जीरो से सिखा रहे हैं, ऐसा हम बोलते ही नहीं, करते भी हैं। प्रॉमिस मैंने कहा ना, या तो उससे किया था या तो आपसे किया हूं, तो जब मैं करता हूं प्रॉमिस तो निभाता हूं। किससे किया था कोई गेस कर पा रहा है क्या? फोर्टीन नाइन जा, हम्म, चौदह नवैया एक सौ छब्बीस होता है। ये वो प्रकार की भाग है जिसमें रिमाइंडर नहीं आता, मीन्स शून्य आता है। ये पहला टाइप में है। अभी मैं आपको नौ टाइप बताऊंगा, उसमें फिर आपको लगेगा कि ये तो जानते ही नहीं थे। हम्म ठीक है, इसमें डेफिनेशन की कोनो जरूरत नहीं है भैया, no no need for definition. काफी चीजें आपको इसमें आ रही होंगी, लेकिन आपको फिर भी देखना है अगर मैथ सीखना है तो। टाइप दो, टाइप दो में जिसमें शेषफल आ जाता है, जैसे मान लो मैंने सात का भाग किया चौसठ में, यहां शेषफल एक आ गया, एक बार भाग गया, शेषफल एक आ गया। अभी हमें जीरो बार मतलब जीरो नहीं करना है, ठीक है, इसे छोड़ देंगे। ये सेकंड टाइप की भाग में पढ़ रहे हैं। जैसे ग्यारह से भाग किया सौ में, एक सौ दो में कर लो, यानी यहां पर शेषफल क्या होगा, शून्य नहीं होगा, ठीक है।
बढ़िया, ये सेकंड टाइप का भाग है। प्रिया यादव समझ में आ रहा है? स्टेटस आपको भी आ रहा है भैया? भैया बच्ची क्या है तुम्हें ना पता। आलोक सिंह, देखो पूरा एंड तक देखना है, अगर छोड़ के चले गए तो मैथ नहीं आएगी, याद रखना। कभी कोई इतना शुरू से सिखाएगा नहीं। मैं बीच बीच में तुमको रोकने के लिए बकता हूं, जो भागते हैं लगता है आप कुछ नहीं होगा जिंदगी में, नहीं अरे सब्र तो रखो। आजकल तो इतना ये सोशल मीडिया जो सोशल मीडिया बन गया बर्बाद कर रहा है। साठ वीडियो का फीचर ले आया, साठ वीडियो में सिर्फ दिखा सकते हो अपने आप को नंगा करके, बस मैं बहुत कड़वी बात बोल रहा हूं, बाकी कुछ सीख नहीं सकते हो, समझ रहे हो? और वही लोग देख रहे हैं आजकल जितने वीडियो ट्रेंडिंग में जा रहे हैं, देखो क्या जा रहे हैं, तो सब लोग चाहते हैं उसी साठ वीडियो में सीख जाएं। तो भाई जिंदगी इतनी साठ नहीं है, साठ वीडियो में मैं नहीं सीख पाओगे पैंतीस सेकंड में, चालीस सेकंड में, समझ रहे हो ना? सबसे ज्यादा व्यूज आजकल उन्हीं वीडियो में आ रहे हैं यूट्यूब पे, देखो साठ वाले में लोगों ने धंधा खोल रखा है। तो हमारे मुंह से जो निकलता है बड़ा कड़वा कड़वा रहता है। ये टाइप नंबर सेकंड था। टाइप नंबर थर्ड में आगे बढ़ें, उसके पहले ये याद रखिएगा कि जो क्लास ये चल रही है <clears throat> अगर इसको आप लाइव नहीं देखना चाहते हैं, क्योंकि लाइव की बात तो यूट्यूब पर मिलेगी नहीं, तो आप PVRstudy app download करिए। इसमें आप अगर जा करके बेसिक मैथ ज्वाइन करेंगे तो आपको पूरा ढंग से मिल जाएगा, फिर आपको लाइव देखने की कोई बाध्यता नहीं होगी, ठीक है। ये आपके लिए ऑप्शन है, बाकी यूट्यूब पे मैं फ्री पढ़ाऊंगा और फ्री तभी पढ़ पाओगे जब आप लाइव आओगे। तो भैया थर्ड टाइप में आगे बढ़ो। थर्ड टाइप में कुछ अलग होगा, यही सारी चीजें होंगी, कुछ नया नहीं होगा। देखो ये इसमें दो स्टेप में भाग जाएगा, लेकिन शेषफल जो है वो जीरो आएगा। जैसे नौ दूना अठारह, सब्ट्रैक्ट किया वन आया, ऊपर से आठ उतारा, नौ दूना अठारह, घटाने पर जीरो आया, ठीक है। बारह से भाग करेंगे आठ सौ चौसठ को, कर लेंगे। टेबल नहीं आता है तो बताना, कमेंट करना, बता दूंगा मैं। टेबल का ट्रिक बताया था कल ना, ये टेबल ना एक चुटकी में याद कर लोगे 99 तक।
बारह सत्ते चौरासी, घटाने पर दो आया, ऊपर से चार उतारा, बारह दूना चौबीस। ये दो स्टेप में जा रहा है भाग, बट जीरो शेषफल आ रहा है। एक नजर अगर देखो, हाँ पहली नजर में तो नहीं समझ पाए तुम। ये भाग भी देख लो सेकंड टाइप, ये पहला टाइप देख लो, दिख रहा है? तो भैया कुछ अंतर लग रहा है नहीं तीनों में? क्योंकि जीरो से सिखा रहा हूं मैं, ऐसा नहीं मैं मानता हूं कि आपको कुछ नहीं आता। अगर आपको आता है तो तसल्ली रखें, तसल्ली रखें जिनको आ रहा है। देखो मैं रोज बताता हूं ना, तुम्हें पता होता है शादी में कि वही सारी रस्में होंगी, फिर भी जाते हो, रात में बैठे रहते हो। हम्म? और जो आशिक हैं उन आशिकों से पूछो जो रात भर हूं हाँ करते हैं, उनको पता है वही होने वाला जो पिछले वाले में हुआ था, फिर भी लगे रहते हैं। तो अगर तुम्हें पता भी है कि आगे क्या करेंगे, कौन सा क्वेश्चन करेंगे, हमें आता है, फिर भी लगे रहो, यही जिंदगी है, सीखोगे बहुत कुछ। आओ चलो अगला एक क्वेश्चन और, तेरह से भाग कर लो पांच सौ सैंतीस को, कितना आएगा शेषफल कमेंट करिए जल्दी, चलिए बताइए। पार्थ कुमार, प्रिया, सूरज, करण, आलोक सिंह, रात नौ से दस टाइम है, नौ से नौ चालीस, नौ बजे से नौ चालीस तक। चंचल, शांभवी, देवेंद्र, बढ़िया है, आगे बढ़े। चलो टेबल का ट्रिक कुछ लोग के कंफ्यूजन में है, चलो बता देता हूं एक ठीक। देखो टेबल का ट्रिक कैसे बनाना है। जैसे मान लीजिए मैंने टेबल दे दिया अठारह का, इतना गंदा भी ना लिखें कि बेइज्जती हो जाए, सोलह लिख लो। सोलह का टेबल नहीं आता, इसकी ट्रिक कैसे होती है मैं आपको एक मिनट के अंदर क्लियर करना चाहता हूं। देखिए सबसे पहले आप एक का पहाड़ा लिखोगे, एक दूना दो, एक तिहाई तीन, चौका चार, पंचे पांच, छक्का छह, एक का पहाड़ा लिख लोगे, गिनती लिखना है, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप में क्या करोगे, इसका पहाड़ा लिखोगे छह का। बस एक मिनट में टेबल का ट्रिक बता दे रहा हूं, सोलह का पहाड़ा आपको याद हो जाएगा एक मिनट में। छह दूना बारह, छह त्रिक अठारह, छह चौक चौबीस, छः नवाई चौवन, छः धामा सत्तर, ये तो आपको याद है। हम्म बढ़िया। चलो साथी मेरे, अब क्या करना, ट्रिक बनाना बाबू। देखो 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 ना, मगर प्यार से देखो, ऐसे ना देखो। देखो ये सोलह तो ठीक है, ये स्टार्टिंग के दो अंक जुड़ जाते हैं, टू में वन ऐड करेंगे तो थ्री हो जाएगा बबुआ, और ये बगल वाला टू थर्टी टू। स्टार्टिंग के दो अंक जोड़ लो फिर से, तीन में एक जुड़ेगा चार और बगल वाला आठ। स्टार्टिंग के दो अंक जोड़ लीजिए, चार में दो जोड़ेंगे छह, लास्ट वाला अंक वैसे उतर जाएगा। पांच में तीन जोड़ो आठ, छह में तीन जोड़ो नौ, शुरू के छह में तीन जोड़ो नौ, और छह वैसे उतार लो। इतना समझ में आया तो एक बार हाँ बोल दीजिए इज्जत के साथ, मतलब समझ रहे हो, मतलब इज्जत के साथ का मतलब बुरा ना मानना, इज्जत साथ में ही रहती है, इसलिए बोला। चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। सूरज, रिशु कुशवाहा, चिक्कू बहुत बतला रही हो तुम, लड़की हो कि लड़का हो कि कुछ और हो, क्या हो, हम समझ नहीं पाए, बड़ा कंफ्यूज है। करण, सब लोग हाँ बोलेंगे, आपके उसकी कसम है जिसका ऊपर से मैसेज आ रहा अभी, उसको भी बता देना। और हाँ लेके आया करो साथ में, जब पूछे ना कहाँ गए थे इतना देर तक, कह तो चल पढ़ लिख ले, कुछ जिंदगी में मिल जाएगा। लेके आया करो सभी। हाँ सात चार ग्यारह और बगल वाला दो, आठ चार बारह और ये आठ, नौ पाँच चौदह और ये बगल वाला चार। एक में जीरो जोड़ोगे एक ही रहेगा, ये सत्तर। ए भाई ये नीचवा का होएगा वो, छः नवाई चौवन, छः दामा साठ होते भैया, निचवा गलत रहन। एक में जीरो जोड़ोगे एक, एक सौ साठ। सभी को समझ में आ गया तो एक बार हाँ बोल दें ईमानदारी के साथ। हम्म सभी का पता है हो, सिंगल एक को लोग ना, हमें पता है तू सब डबल आ, और यहाँ कुछ लोग तो तिरपल चौबल पंचबल पता नहीं कैट हो रहे हैं, लेकिन कहेंगे ना बाबा हम ऐसे ही अकेले हैं। तुम्हारे चेहरे पे लिखा है कितने हो, झूठ ना बोलो। चलो समझ में आ गया सभी को टेबल ट्रिक, तो ऐसे टेबल बना लेते हैं, समझ रहे हो कि नहीं? आ, कोई चलता पद चिन्हों पर कोई पद चिन्ह बनाता है, है वही सूरमा इस जग में जो अपनी राह बनाता है, और कोई चलता पद चिन्हों पर कोई पद चिन्ह बनाता है। तो पद चिन्ह बनाइए, पद चिन्हों पर मत चलिए। अगर आपने सुना है किसी बड़े महान आत्मा की कहानी कि वो ऐसे करता था, ऐसे करता था, सुबह छह बजे उठ जाता था, चार बजे उठ जाता था, हाँ सुबह चार बजे उठ जाता था, छह बजे गंगा जी में नहा के आ जाता था, तो तुम ऐसा नहीं करना, क्योंकि टाइम बदल चुका है। तब गंगा जी अलग थी, तब टाइम अलग था। हाँ?
अब पता चले छह बजे नहाने जाओ तुम, मगरमच्छ गिरा ले जाए तुमको तो सुबह चार बजे, तब हो सकता ना रहते हो पहले मगरमच्छ। हाँ, तो कोई किसी के पद चिन्ह पे नहीं चल सकता है। अपने आप को ऐसी जगह फिट करने की कोशिश ना करें जो आपके काम की ना हो। बाकी अपने हिसाब से जैसे आप कंफर्टेबल हो ऐसे करिए। ये मत देखिए फलानवा टॉप किया आठ घंटे पढ़ता था, अठारह घंटे पढ़ता था, हम भी टॉप करेंगे। एक अच्छे जगह पर पहुंचने के बाद ना लोग बड़ा झूठ बोलते हैं, समझ रहे हो ना? लक लक की बात होती बस, बाकी बात करेंगे बाद में, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो हर किसी की क्षमता अलग अलग होती है। हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन तुम बस एक बार जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। समझ रहे हो? आ गया हूं मैं, बैटरी हो गई थी डिस्चार्ज, लेकिन हम तो फुल चार्ज हैं अभी तक। चलो आ, टाइप नंबर फोर में आ जाओ भैया। एम ए का है, एम ए तुम कुछ भी करो शेषफल बचेगा, एम ए शेषफल बचेगा। लिखो पाँच सौ सैंतीस को तेरह से भाग करने वाला, ये भी इसी का हिस्सा था। ठीक है, हम जीरो से सिखा रहे हैं तो करना पड़ेगा। चलो देखो थर्टीन का भाग कितनी बार जाएगा। इसमें देखिए एक चीज है, का पता है, देखो तेरह का पहाड़ा हमें नहीं आता और ये इतना बड़ा गिनती भी हमें नहीं समझ में आ रही, तो कितनी बार जाएगा कैसे करेंगे। इसमें का दो अंक लेते हैं, इसमें का भी दो अंक लेते हैं और यही में ट्राई कर लेते हैं, सोच लेते हैं। ऐसे कितनी बार जाएगा, तेरह चौका बावन, चार बार ना? हम्म ठीक है, तो चार बार, तेरह चौका बावन, लेकिन इतना गंदा भी काहे को लिख रहे हो? अबे यार, एक ऊपर से सात द्वारा, अब तेरह कम तेरह, घटाने पर चार आया। देखिए टाइप तीन टाइप चार में क्या अंतर है? अगर आप एक जीरो लेवल मैथ के लर्नर हैं तो आपके लिए बहुत बड़ा अंतर लग रहा होगा। स्टेप दो ही इसमें भी गया, बट इसमें शेषफल आ रहा है, उसमें शेषफल नहीं आ रहा था। अभी आगे हम शांत दशमलव प्रसार और अशांत दशमलव प्रसार भी बताएंगे, जिसमें हम बताएंगे कि पांच के ऊपर ऐसे बार लगा रहता है ना, तो ये कैसे पांच बटा नौ हो जाता है। ये भी इसी का हिस्सा है जो भाग पढ़ रहे हो, बताऊंगा आगे। नौ से कर लो चार सौ सत्तानवे को, कितनी बार जाएगा जरा देखो एक बार। फोर्टी नाइन में इसमें ट्राई करेंगे तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, सबट्रैक्ट करेंगे कितना आएगा फोर, हम्म कितना आएगा फोर ना। ऊपर से क्या करेंगे सेवन यहाँ लिख लेंगे और फिर से फाइव बार जाएगा, घटाने पर कितना आएगा दो। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये तो कक्षा दो वाले को पढ़ा रहे हैं, नहीं, ये कक्षा दो वाले को नहीं पढ़ा रहे हैं, ये कक्षा पांच वाले के मम्मी पापा को पढ़ा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में मैथ नहीं पढ़ा था। हाँ, मैथ नहीं आई फिर भी माँ बाप तो बन ही सकते हैं, पढ़ाई से उसका कोई संबंध है नहीं। तो अब उनको पढ़ाने में बड़ी शर्म लगती बच्चों को, तो इसलिए वो सीखते हैं। कुछ ऐसे हैं जो टेट सीटेट सुपर टेट देते हैं, हाँ, वो भी उसी लाइन में लगे हैं कि नौकरी मिल जाएगी तो फिर हमें मम्मी पापा बनेंगे, तो वो लोग पढ़ते हैं। ये मैं कक्षा एक दो वाले को नहीं पढ़ाता हूँ, निवेदन कर रहा हूँ, जो लोग गार्जियन देखते हैं, संपर्क करते हैं, हमारा बचुआ वन में पढ़ता है गुरुजी होम ट्यूशन पढ़ाए दो, तो भैया उनके लिए नहीं है ये, ये उनके लिए नहीं। दस से भाग करेंगे इनको, शेषफल बताओ फट से, चलो जल्दी करिए। जिनको मैथ सीखना है कोई क्लास छोड़ के नहीं जाएगा, और जो चले गए वो समझ लो चले गए, वो समझ लो सिर्फ बियाहन के लिए पढ़ रहे हैं, वो गए।
जिनको जल्दी थी वो चले गए। आइए पांच नंबर पे आगे बढ़ते हैं। जो रियल में मैथ सीखने वाले हैं वो नहीं जाने वाले हैं, ठीक है। और हाँ एक चीज और, ये क्लास की रिकॉर्डिंग बाद में नहीं मिलने वाली, सिर्फ लाइव देख लो अगर तो अच्छी बात है, लाइव नहीं देखते हो तो नहीं मिलने वाली है। सिर्फ शुरू के तीन वीडियो मिलेंगे, उसके बाद नहीं मिलेंगे। कितनी बार जाएगा बताइए, कितनी बार जाएगा? एनीवन? सचिन, अमन बताओ, विशाल कितनी बार? तीन बार जाए ना भैया। सत्रह तिया इक्यावन, घटाने पर एक आया और ऊपर से उतार लिया पांच। अब क्या इसको ऐसे छोड़ सकते हैं? क्योंकि वन बार ले जा रहे हैं तो यहां पर सत्रह आ रहा जो कि बड़ा हो जा रहा है, खतरा हो जा रहा है। तो क्या इसको हम ऐसा लिख सकते हैं? आप सभी मुझे हाँ या नहीं में जवाब दो, क्या इसको ऐसे छोड़ सकते हैं? नहीं। एक ही सूत्र होता है, इसमें रख के उसको चेक करते हैं, इसकी क्वालिटी चेक करते हैं कि सही है गलत है। अगर इसमें रखने के बाद वो सही नहीं बैठा तो मतलब सवाल वो गलत है, भाग गलत है। जैसे देखो, भाज्य 525 और भाजक 17, भागफल 3, शेषफल अगर रख दें 15, सत्रह तिया इक्यावन धन पंद्रह। भैया देखो ये दोनों बराबर आना चाहिए, बराबर नहीं है ना, यानी ये भाग गलत है। क्या है? भाग गलत है। पॉइंट नहीं ले जाना है रितु कटरिया, पॉइंट नहीं लगाना, यहाँ पॉइंट की बात नहीं हो रही, दशमलव नहीं लगेगा ना। देखो एक्चुअली में बात ये है, इतनी सी है कि जब हमने ऊपर से पांच उतार लिया, पहले घटाने पर एक आया था, अगर हमने ऊपर से एक नया नंबर उतारा है तो हम भाग जरूर ले जाएंगे। अगर वन टाइम नहीं जा रहा तो जीरो बार ले जाते हैं, और जीरो बार किसी भी नंबर में भाग ले जाने पे हमेशा जीरो आता है। शेषफल में कोई बदलाव नहीं होगा, शेषफल में कोई बदलाव नहीं होगा, बट जो भागफल है वो चेंज हो जाएगा। और अब रख लो ये भाग सही हो गई। देखो आ गया बराबर ना। तो ये था क्या, भाग का एक छोटा सा बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट।
कृपा शंकर आ रहा समझ में, शैलेश तिवारी, प्रिया शुक्ला, हीना, सुभद्रा यादव। चलो आगे बढ़ते हैं। पांच नंबर में एक देखा आपने, अब ये इंफॉर्मेशन बहुत ध्यान से देखिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगला नंबर में। सोलह का भाग करेंगे आठ सौ पंद्रह में, कितना भागफल आएगा मुझे कमेंट करके बता सकते हो कितना आएगा? हम्म, कितना भागफल आएगा भैया? नहीं पता है क्यों का? सच्चे में नहीं पता है? हाँ कसम से। चलो देखा फिर, सोलह पंचे अस्सी, पहाड़ा पढ़ा जाता है, कहोगे कैसे कर लिया एक के बार में सोलह पंचे अस्सी? ये बाल दाढ़ी मैंने धूप में नहीं पकाए हैं, यहीं पकाए हैं पढ़ा पढ़ा के। तो घटाने पे कितना आया? वन। अब देखो वही कंडीशन यहां भी बनेगी, ऊपर से पांच उतार लिया। अब देखो इसमें अगर वन बार ले जाओगे ज्यादा हो जाएगा, फिर जीरो बार जाएगा और यहां पर जीरो। बस ये तरीका है, यही पे लोग फंस जाते हैं। ठीक है, बढ़िया। तेरह से कर लो चार सौ दो को, मुझे बताओ कितना आएगा। ईमानदारी के साथ मुझे इसमें आंसर बताइए आधा मिनट के अंदर। चलो बताइए। चंचल, आदित्य राज, रितु, हर्षल, बता बाबू भैया फटाफट, देर ना करो यार, काहे को इतना लफड़ा कर रहे हो तुम लोग बे? हाँ का हो रहा है यहाँ पे ये? ए जाओ यहाँ से आप। हम्म, ना ना ना, भागो यहाँ से। ठीक है चलिए, ये यहाँ पे हमारे जो साथी लोग होते हैं मैनेजमेंट वाले, ये कभी कभी बवाल करने लगते हैं आपस में, जिसे कहते हैं ना हुड़दंगाई कर रहे हैं बैठ के। इनको लग रहा है कि यहाँ सिनेमा हॉल चल रहा है। ठीक है, कितना आएगा भागफल? Anyone? Puja Kumari very good, Darsh Singh, Chanchal, smart study, कहाँ पढ़ रहे हैं? सही पढ़ रहे हैं। चलो भाई साहब, तेरह तिया उनतालीस, घटाउबा ना भैया तो आए एक, ऊपर से दो उतार लेबा, अगर एक बार ले जाबा तो हो जाए ज्यादा, तो जाए जीरो बार, और जीरो बार जाए यहाँ जीरो लिख देबा, लिख देबा, लिख देबू कैसे बोले ऐसे ना, फिर का घटाएंगे तो कितना आए बारह, बस होएगा खत्म।
हम्म, क्यों के कोनो दिक्कत नाट, कोई परेशानी नहीं। चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड, सब मस्त चल रहा है। तो ये था भाग का आपका टाइप नंबर मेरे यार, कौन सा था वो? पांच। कौन सा था ये? ये टाइप नंबर पांच था। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो दिख रहा है स्क्रीन पर। ये सिर्फ यूट्यूब पे लाइव होगा, लाइव के बाद ये डिलीट कर दिया जाएगा। टाइप नंबर छह में आगे बढ़ो भाई। पंद्रह से नौ सौ चौदह में भाग करके मुझे बताना। रुको, ये होमवर्क है। एका सबाई कई के बताया, आराम से कर रहे हैं। टाइप नंबर छह में आगे बढ़ा। सभी को समझ में आ रहा? किसी को कोई दिक्कत, कोई लफड़ा नहीं ना? हम्म, चले, अच्छा है, चलो ठीक है। सभी को समझ में भी आ रहा है ना? बढ़िया है। आ, छह नंबर और सात नंबर में देखिए क्या है। <clears throat> दो बार में भाग जाने के बाद पूरा पूरा कट जाना चाहिए। हम्म, terminating decimal and non terminating, ठीक है। रुकना थोड़ा सा, मुझे इसको समझने देना। टर्मिनेटिंग शांत दशमलव प्रसार और अशांत दशमलव प्रसार। हम्म, ठीक है, यहीं से कुछ मैटर सीरियस होता है। लिख लीजिए टर्मिनेटिंग डेसिमल मतलब शांत दशमलव प्रसार। इसमें कहा है ना कि आठ से सात में भाग करेंगे छोटके में, ठीक है। क्या इसमें कोई भागफल बताएगा? एनीवन कोई भागफल बताएगा? इंटरटेनमेंट का अड्डा तुम्हें मैंने ना दस मिनट के लिए नहीं पांच मिनट के लिए होल्ड किया है। बहुत बात कर रहे हो।
आओ मैं बताता हूँ। पहले साथी मेरे सबसे पहले जीरो बार ले जाएंगे बिना कुछ किए, जीरो बार प्यार से किसी में भी भाग ले जा सकते हो, अपना हिस्सा है। फिर दशमलव बढ़ाते हैं, यहाँ पे जीरो उतारते हैं और फिर आठ बार जाता है, एट एट जा सिक्सटी फोर, नौ बार ले जाओगे सेवेंटी टू ज़्यादा हो जाएगा, घटाओगे छः आएगा, एक बार दशमलव बढ़ाया था तो आप जीरो उतार सकते हो। आठ फतेह छप्पन, ऊपर से चार उतार लोगे, एक बार दशमलव बढ़ाया तो आप जीरो उतार सकते हो, फिर पांच बार जाएगा और ये यहीं पर निपट जाएगा, पांच बार में खत्म, शेषफल जीरो आ गया। यानी ये क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, ठीक है। देखो इसकी कहानी बता दूं, ऐसी कंडीशन कब कब होगी, इसी में ये भी सीख लीजिए। Terminating decimal and non terminating decimal इनको बोला जाता है, शांत दशमलव प्रसार और अशांत दशमलव प्रसार। यदि कोई भिन्न जो दी गई है, <clears throat> देखो ये जो लिखा है इसका मतलब यही है, ए उल्टा लिखे है दादा, इसका मतलब ये है, ठीक है। ये क्या है, यही चीज है जो मैंने यहां हल किया है। अगर दी गई भिन्न के हर का जो अभाज्य गुणनखंड है वो दो के रूप में आए या पांच के रूप में आए या दो और पांच दोनों के रूप में आए, तो ऐसी भिन्न का दशमलव प्रसार शांत होगा, अन्यथा इन दोनों के अलावा अगर साथ में कुछ और आ गया तो अशांत होगा। समझ रहे हैं? यहां पे देखिए इनका अभाज्य गुणनखंड सिर्फ दो के रूप में है, तो सात बटा आठ का अभाज्य वो जो दशमलव प्रसार है क्या शांत है, जीरो शेषफल आ रहा है, ठीक है। अगर ये ऐसे हो जाए, मान लो उन्नीस बटा चालीस, ठीक है, तो इसको हम लिख सकते हैं साथी मेरे उन्नीस बटा दो का घात तीन और पांच का घात एक, फिर भी इसका दशमलव प्रसार शांत होगा क्योंकि इसका जो अभाज्य गुणनखंड है दो और पांच के रूप में आ रहा है, ठीक है। चालीस को हम ऐसा लिख सकता हूं क्योंकि इसका मान आठ हो जाएगा, ये पांच आठ पंचे चालीस। लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन का लुआठ सुने हो कभी ना ये शब्द, देखा पहले अब सब जान जावा देखा। लेकिन आ, अगर ये ऐसा है कहीं पैंतीस बटा ऐसे, पैंतीस, सात की घात एक, तीन का घात दो। इसका अभाज्य गुणनखंड अब शांत नहीं होगा, अशांत होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो क्या है, हर का अभाज्य गुणनखंड है वो दो और पांच के रूप में नहीं है। ठीक है, भाग करके देख लो, तिरसठ से पच्चीस को भाग करोगे कभी भी जीरो शेषफल नहीं आएगा, करके देख लीजिए। सभी को समझ में आया? कोई डाउट ना, कोई दिक्कत, कोई तकलीफ नहीं ना रे बाबा? चलो बढ़िया है। हम्म, तो अभी इसी टाइप का हम पढ़ेंगे, वो तो एक्स्ट्रा बता दिया, अलग बात है। इसी टाइप में कुछ और भी कर लीजिए, बताइए क्या करें ऐसा, कुछ और क्वेश्चन बताइए। सोलह से ग्यारह में भाग करो, सोलह से भाग करिए ग्यारह में, भागफल बताइए कितना आएगा। पूजा कुमारी, चंचल, सचिन, विशाल, सलमान खान, हिना, पंकज, मोहित मिश्रा। देखो भैया आसान है, आओ चलो। पहले जीरो बार ले जावा सब ही आराम से, इनका घटा लेबा का आए ग्यारह, फिर दशमलव बढ़ा लेबा, यहाँ जीरो उतरबा, फिर कितना बार जाए, छह बार जाए, सोलह छक्का छियानवे, सोलह सत्ते ले जावा गड़बड़ाई जाए, सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बारह ज्यादा हो जाए, तो सोलह छक्का छियानवे ना, घटाओगे कितना आएगा, छः छब्बीस, सही घटा है का हो, गलत है का है? अरे गलत है तो गलत है, अरे सोलह आएगा यार। अब देखिए एक बार दशमलव बढ़ाएं तो जीरो उतार लेंगे, ठीक है। एक काम ये भी तो कर सकते थे, अब जीरो रोका उतारोगे, रुको एक मिनट, फिर ऐसा कैसे हो रहा है, सोलह नहीं आएगा रे दादा, चौदह आएगा, घटाया नहीं पा रहा, दिमाग काम नहीं कर रहा है। ठीक है, आप समझ में आया? <clears throat> कोई नहीं बताया इतना देर में, कोई कमेंट भी नहीं किया।
जीरो उतार लिया, कितनी बार जाएगा? सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह नवैया कितना होता है? नौ छंग चौवन हासिल पाँच और नौ एकम नौ पाँच चौदह एक सौ चौवालीस होता है, जाएगा नहीं, नौ बार आठ बार जाएगा। आठ छंग अड़तालीस का आठ हासिल आया चार, आठ एकम आठ चार बारह। अगर ये तीस होता तो घटाने पर दस आता, बट ये दो और कम है तो घटाने पर बारह आएगा। ठीक है, फिर क्या करोगे? फिर से जीरो उतार लोगे, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह सत्ते एक सौ बारह, कितना जाएगा भैया? कौनो बताया था का? छः आठ सात पाँच, हाँ सोलह सत्ते एक सौ बारह, बहुत अच्छा। घटाओगे आठ आएगा, ऊपर से जीरो उतार लो, पांच बार जाएगा, सोलह पंचे अस्सी। देखिए इतना कुछ ओझाई करने के बाद लास्ट में जीरो आ गया। यही था क्या? टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, दस शांत दशमलव पर फार। ये इसलिए जीरो आ गया क्योंकि ये ग्यारह बटा सोलह है, सोलह जो है उसका अभाज्य गुणनखंड सिर्फ दो के रूप में होगा, बस इसीलिए। छाप लीजिए, कोई दिक्कत है तो बताओ। नहीं ना, कोई परेशानी नहीं ना। ये क्लास में थोड़ी लंबी खींच दूं क्या? आज दस बजे वाली छोड़ दूं क्या? पढ़ते हैं नहीं ये लोग, गधा टाइप के आ जाते हैं, खच्चर टाइप के दो चार पांठी। हाँ आप लोग देखो कितना प्यार से पढ़ते हो ना। नहीं प्यार ज्यादा हो जाएगा, बहुत देर तक पढ़ाएंगे तो फिर भाव खाने लगोगे आप लोग। तो इसमें और भी एक थी बताऊं, एक थी और लिख लो। तो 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 इसी में लिख लो ना यार, काहे को अलग ले जाऊं, इकट्ठा दिखेगा, अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा। आठ से भाग करो पांच में और मुझे बताओ भागफल फटाफट, चलो बताओ। आठ से भाग करो पांच में, भागफल बताओ। सबिस्ता जी नमस्ते। जो समझेंगे प्यार से, बिल्कुल दिल से एकदम, उन्हीं को समझ में आएगा। एक और आपको अच्छी बात बता दूं, बीच में ज्ञान की बात बताता हूं। दिन में कभी कोशिश किया करिए दो तीन चार घंटे मोबाइल अपने से दूर रखा करिए। कुछ भी करिए आप, किताब पढ़िए, बिस्तर पे जाइए, लोटिए, योगा करिए, उठक बैठक करिए, कुछ भी करिए, पोछा लगाइए कमरे में, झाड़ू लगाइए, खाना बनाइए, खाइए, कुछ भी करिए, मोबाइल तीन चार घंटे दूर रखिए।
ना गाना सुनिए, ना कुछ देखिए, ना किसी से बात करिए, कुछ नहीं। धीरे धीरे आजमाइए, बहुत फायदा मिलेगा। अगर एक ही रूम है तो बंद करके उसको साइलेंट करके बारजा वारजा है ऊपर बिलुक्का उल्लुक्का कहीं वहीं डाल दो। अगर इतनी ही आदत खराब है तो ले जा कहीं छुपाया हो बाथरूम वाथरूम में, हाँ? पता चला चोर उठा लेगा, फुर्सत हमेशा के लिए। लेकिन कैसे भी करके दूर रहो, कोशिश करो। मोबाइल अपने रूम में छोड़ दो, ताला बंद करके अपनी फ्रेंड वाली रूम में चले जाओ बगल में, कैसे भी करके, ठीक है। ये अच्छी बात है, ट्राई करना, फिर मुझे बताना इसका रिजल्ट। लेकिन जिनके बाबू हैं वो तो महाभारत कर देंगी कि तुम कहाँ गए थे, किसके पास गए थे, आरामजादे, चल बताओ इतना देर। इसीलिए तो आधा जी रहे हो आधा मर रहे हैं। टाइप सेवन में देखिए, ये है नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। जैसे फर्स्ट वाला ट्वेंटी में डिवाइड बाई तीन, ट्वेंटी में डिवाइड बाई तीन, कितनी बार जाएगा जरा ट्राई करो एक बार। हम्म, आइए देखिए ट्राई करते हैं, चलो आगे बढ़े। दस बजे वाली क्लासवा भी पढ़ाना पड़ेगा थोड़ा बहुत। तीन छंग अठारह घटाएंगे कितना आएगा दो, ठीक है। अब ऊपर आप डेसिमल बढ़ाओगे, जीरो उतारोगे, फिर से वही जाएगा तीन छंग अठारह, फिर से घटाओगे फिर से दो, फिर जीरो, फिर तीन छंग अठारह, फिर से दो, फिर जीरो उतारोगे, फिर तीन छंग अठारह। ये बिल्कुल हिकना हो गया, हिकना, समझ रहे हो। ऐसे करते जाओगे करते जाओगे, ये कटेगा नहीं। जवानी से बुढ़ापा आ जाएगा, बुढ़ापा फिर लड़के बच्चे हो जाएंगे, उनके शादी ब्याह हो जाएंगे, लड़के उनके भी हो जाएंगे, नाती पोता हो जाएंगे, लेकिन ये कटने वाला नहीं, तब तक नहीं कटेगा। तो फिर नाती पोता आपके बोलेंगे, बच्चों के बच्चे कहेंगे बस करो अब, बहुत काट लिया। इनको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन, ठीक है, अनवसानी आवर्ती ऐसा कुछ बोलते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में छोड़ो, हिंदी अंग्रेजी में जानो। तो इसको हम लिखते हैं सिक्स पॉइंट सिक्स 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 ऐसे डॉट डॉट डॉट। इनको शॉर्टकट में लिखने के लिए इनके ऊपर ऐसे बार लगा देते हैं, समझ में आया? क्या लगा देते हैं? बार लगा देते हैं। लिख लो फटाफट, चलो लिखिए जल्दी से, चलिए।
आगे बढ़े, मस्त है। अरे अभी दस बजे डीएलएड वाली भी शुरू कर देंगे, उनको भी यही दिखाएंगे आज, आज यही दिखाएंगे, आज क्लास ही लंबा चलेगी गुरु। चलो तो ये हो गया मस्त, आगे बढ़ूं। आ, इसमें का एक और कर लो, तीन से भाग करिए दस में, तीन से भाग करिए दस में, ये भी वैसे ही जाएगा, करके देखिए। घटाओगे एक आएगा जीरो, ऊपर दशमलव बढ़ाया तो नीचे जीरो उतारा। अब तीन तरीका नौ, घटाने पर एक आया फिर जीरो उतारा, फिर तीन तरीका नौ, ऐसे आप घटाते जाओगे बार बार ये जाता जाएगा। फाइनल में आप इसको भी लिख सकते हो ऐसे, दस बटा तीन बराबर थ्री पॉइंट थ्री के ऊपर बार, ठीक है, कोई दिक्कत ना। चलो आगे देखो, देख लिया सब भाई, आगे चली। देखो अगर इसमें हम आगे बात करें पांच बटा नौ, ये भी ऐसे पांच में भाग करो नौ से, पहले जीरो बार घटाओ पांच आएगा, ऊपर दशमलव बढ़ाया जीरो, नौ पचे पैंतालीस, घटाने पर पांच आया, दशमलव बढ़ाया था आप जीरो उतार सकते हो, फिर नौ पचे पैंतालीस, फिर घटाओगे पांच आएगा, फिर जीरो उतारो, ये फिर वही कंडीशन, कभी खत्म नहीं होने वाला है। तो बार बार फाइव रिपीट हो रहा है, इसलिए इसको लिखेंगे जीरो पॉइंट पाँच पाँच के ऊपर बार। समझ में आया ना बाबू भैया? अमन, संदीप, प्रिंसी, एटू कह रहा है सिर्फ गर्ल सबका आंसर, गधा नहीं तो तुम पढ़ाई कहाँ करते हो, तुम गर्ल से बात करने के लिए तो आते हो। हम्म, हाय फलानी क्या कर रही हो। इसमें वही होता है, हमारी क्लास में एक सौ बीस में से सौ लड़कियां होती हैं, बीस लड़के होते हैं, और वो लड़के भी पढ़ने के लिए नहीं आते हैं। अरे मतलब कुछ अपवाद हो सकते हैं, गरियाना नहीं, वो भी कुछ जुगाड़े में आते हैं, कहते हैं पढ़ाई लिखाई में कहाँ हासिल होगा, हाँ पढ़े लिखेंगे अच्छी नौकरी मिलेगी, अच्छी नौकरी मिलेगी तो शादी होगी अच्छी सी। हाँ अगर मैं पहले ही अच्छी शादी वाली खोज लूँ तो पढ़ने का मतलब, नौकरी का मतलब, सोचो शॉर्टकट ट्रिक है कि नहीं। हाँ ये जो अब तक मैंने बताया इसमें वन डिजिट रिपीट होता था, अब मैं जो बताने जा रहा हूं इसमें वन से अधिक डिजिट रिपीट होंगे, ठीक है, वन से अधिक डिजिट रिपीट होंगे। क्या टाइप नंबर था भैया ये? सात था, टाइप नंबर आठ, टाइप नंबर आठ देखो, देखिए repeating more than one number. आ, जैसे इसमें का है पहला वन अपान सेवन, भैया ये बहुत बड़का वाला भाग है यार, बहुत बड़का वाला है, कर दूं क्या? हाँ देखो लगाता हूं, चलो पतला पतला लिखूंगा मैं इसको जिससे ज्यादा आए। सात से भाग करना है वन में, ठीक है, पहले जीरो बार जाएगा, घटाओगे वन आएगा। सभी को दिख रहा है ना? बढ़िया है। आज मैं डीएलएड वाली क्लास में भी यही दिखाऊंगा। चलो आओ देखो, फिर क्या किया मैंने, सेवन का इसमें भाग किया, वन बार ले जाने पे ज्यादा हो रहा था तो हम जीरो बार ले गए। पहले तरीका ऐसे ही करते हैं हमेशा, अगर वन बार नहीं जा रहा भाग, वन बार ले जाने पे ज्यादा हो जा रहा तो हमेशा हम शून्य बार ले जाते हैं, ठीक है, बढ़िया, पहला हो गया। अब दशमलव बढ़ाएंगे, यहां जीरो उतारेंगे, सेवन वन जा सेवन, घटाएंगे तीन आएगा, ठीक है। एक बार दशमलव ले गए तो हमारा जन्म सिद्ध अधिकार हो गया, हम बार बार जीरो उतार सकते हैं। सात चौक अट्ठाईस, घटाएंगे दो आएगा। अब फिर से जीरो उतार लेंगे, कुछ नहीं करना है। सात दूना चौदह, घटाएंगे छह आएगा, ऊपर से जीरो उतार लो, ठीक है, दिख रहा है ना। सात अठे छप्पन, घटाएंगे चार, ऊपर से जीरो। कितनी बार जाएगा? फाइव बार जाएगा आप बोलो ना। सात छंग बयालीस ज्यादा हो जाएगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पर रिपीट होगा अभी, लेकिन रिपीट होगा, लेकिन एक से अधिक गिनती लेके रिपीट होगा ये, ठीक है। हम्म, अब इसको हम छोटा करेंगे, दिख तो आपको रहा ही होगा।
सात अठे छप्पन, सात पचे पैंतीस। क्या आया था? पाँच आया था ना। हम पाँच को ऊपर लिख के भाग दे सकते हैं, काहे को अलग करें? भागफल हम वहीं लिखेंगे इकट्ठा ही। चलो अब फिर जीरो उतारेंगे, कितनी बार जाएगा सात का भाग इसमें? सात बार जाएगा। घटाओ, वन आया। देखो जहां से गिरे थे वहीं आके फिर अटक गए, फिर वन आ गया ना। भाग हमने वन में किया था और फिर से वन आ गया, और अभी भाग खत्म नहीं हुआ, फिर से जीरो उतारोगे और सात एक कम फिर से सात, फिर से वही कहानी शुरू, तीन जीरो, फिर सात चौक अट्ठाईस। ए रुकना, रुको रुको, देखो इनको अलग कलर कर लो, मैं रुक जा। अब देखो फिर से जीरो उतारा तो सात एक कम सात, घटाने पर तीन आया, फिर जीरो, फिर सात चौक अट्ठाईस, फिर घटाएंगे फिर दो आया जीरो, अब सात दूना चौदह। क्या सीखा आपने? ये पूरा का पूरा डिजिट मेरे यार फिर फिर रिपीट होगा सात तक। समझ में आया? ये जो कहानी चल रही है फिर से वैसे जाएगा ये। और फिर देखो वन फोर टू आया, वन फोर थ्री नहीं है, वन फोर टू है। वन फोर टू के बाद एट फाइव सेवन वही फिर आएगा। यानी इसका जो फाइनल में अगर हम भागफल लिखना चाहें तो हम लिखेंगे का, ऐसे लिखेंगे वन फोर, इसके पूरे के ऊपर ऐसे बार लगाएंगे क्योंकि ये सब करप्ट हैं वैसे एक का जैसे। समझ गए ना? एक बार सभी हाँ बोल दें। ये कैलकुलेटर वाले ना बोलें तो अच्छा है, है? किसी को कोई डाउट नहीं? वैसे ये क्लास जो है चालीस मिनट का ही होता है, लेकिन बच्चों का इंटरेस्ट रहता है, थोड़ा बड़ा चला दूं क्या? डीएलएड वालों का आज इसी में दिखा दूं उनको। एक और भी कर लीजिए इसमें, आ, बी वाला दो बटा सात। अब मैं काहे को इतना बड़ा हल करूं यार, आप लोग करना। तीन बटा सात, चार बटा सात, इनको भी करना आप लोग घर वर में कहीं, होमवर्क है, ठीक है। लेकिन लंच तो होगा ना दस मिनट का, ऐसा थोड़े हम लगातार चलेंगे गधा जैसे, नहीं।
ये क्लास चलनी चाहिए लंबा ना, चलनी चाहिए, मुझे भी लग रहा है चलनी चाहिए यार। आज लास्ट दिन है महीने का, आज तो चलेगी, ये बंद नहीं होगी। डीएलएड वालों को भगाओ, डीएलएड वाले बीस लोग आएँगे अभी भाई रोते रोते। हाँ हम्म टाइप नंबर नौ, इसको स्क्रीनशॉट ले लो, मैं मिटा दूं फिर, ठीक है। टाइप नंबर नौ पे चलूं, टाइप नंबर नाइन पे चलूं मैं, ठीक है। चलो अब मैं बोर हो गया, लेकिन नौ सौ नब्बे डिवाइड बाई टू थ्री थ्री, ये वो वाली भाग है जिसमें दो दो डिजिट रिपीट होगा, नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल, ठीक है। इनको कर लेंगे, ग्यारह बजे तक चलेगा ये क्लास, ये क्लास ग्यारह बजे तक चलेगा। आगे बढ़े, इनको कर लीजिएगा, भाग तो करना आता है ना, सिखाया हूं कि नहीं? हम्म कर लीजिएगा इनको, ये थोड़ा सा उससे अलग होगा बस। आ, इसके बाद साथी मेरे चौथा नंबर क्लास में का पढ़वा हो चलेगा गुरु, आज क्लास आगे चलेगी, ऐसे नहीं रुकने वाले हम। ये क्लास ग्यारह बजे तक चलेगी, अब दस बज के पचास मिनट तक पूरा पूरा, ठीक है। चलो इनको होमवर्क है कर लीजिएगा, भाग करना है, नहीं आएगा बता देना, बाद में बता दूंगा, आज मैं मेहनत नहीं करना चाहता हूँ ज़्यादा अभी, लेकिन लंच करेंगे हम बाद में, अभी नहीं। हे बदल जा। तो साथियों आप जो पढ़ेंगे वो अगली क्लास का हिस्सा है आपके। अब पढ़ेंगे हम लोग फैक्टर। क्या पढ़ेंगे? फैक्टर। इसको एक बार मैं पीडीएफ सेव कर देता हूं, नहीं ये कभी-कभी गड़बड़ा जाता है और ये बंद हो जाएगा अगर, तो फिर ये पीडीएफ सेव नहीं होगी, क्योंकि हम आपको टेलीग्राम पे पीडीएफ भी देते हैं ना।
क्या आप लोग फैक्टर जानते हो? गुणनखंड जानते हो? <coughs> हम्म, कितने लोग जानते हैं गुणनखंड? अगर मैं पूछूं कि 12 का सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा, बताओ। संख्या 12 का सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा? संख्या 12 का सबसे बड़ा फैक्टर क्या होगा? अब ये चौथा नंबर लाइव चलने जा रहा है, अब जो चलेगा ये चौथा नंबर का पार्ट है, यहाँ लगा भी दे रहा हूं। लो चौथा कहाँ गया बे दादा? ए भैया बेमानी मेरे साथ धोखा। एक दो तीन पाँच है, चौथा नहीं है, चलो जाने दो, मैं चौथा बना लूंगा। अब जो पढ़ाएंगे फैक्टर वो क्या है, चौथा नंबर का पार्ट है। चलो आओ, बहुत अच्छा। किसी भी संख्या का सबसे बड़ा फैक्टर वो संख्या खुद होती है। किसी भी संख्या का जो सबसे बड़ा फैक्टर है वो संख्या खुद होती है, ठीक है। तो 12 का सबसे बड़ा फैक्टर 12 ही होगा, ठीक है। आइए ठीक है, अब क्या टॉपिक पढ़ेंगे? फैक्टर, हेडिंग डालो। ये नया टॉपिक खत्म हो गया हो, अभी हम उसमें सिर्फ उतना ही पढ़ाएंगे, गुणनखंड। गुणनखंड, गुणनखंड करते कैसे हैं, इनको तोड़ना बस अलग अलग, यही मतलब है। जैसे अगर मैंने संख्या ले लिया फोर, तो फोर का फैक्टर करके मुझे बताओ कितना आएगा आप लोग। चलो मैं एक बार क्लास लाइव कर देता हूं, मुझे आधा मिनट देना, कोई क्लास छोड़ के नहीं जाएगा अगर आपको मैथ सीखना है। जिनको भी मैथ सीखना है, नो not अलाउ, क्लास छोड़ के नहीं जाना है, नॉन स्टॉप पढ़ना है दो घंटे और बहुत कुछ सीख जाओगे। याद रखें जिंदगी में, जिंदगी में ये जो सोशल मीडिया जिसका नाम सोशल मीडिया है वो रियल में, इसमें आप जितना समय वेस्ट करते हो ना, अगर उतना समय आप पढ़ाई कर लोगे तो बहुत बेहतर हो जाएगा, बहुत कुछ हासिल करोगे, रियल में हासिल करोगे, बहुत कुछ हासिल करोगे।
ठीक है, बढ़िया, किसी को कोनो दिक्कत नहीं ना? रितु समझ में आ रहा है? अशोक, श्रीराज, संभवी, कमल, ठीक है, बहुत अच्छा। मुझे आधा मिनट देना, मैं आया। चलो आया, मैं आया। आ, परमिला, ये डीएलएड वाली क्लास में ये लोग लाइव हैं, गुड, चलो आओ, बढ़िया है। मैंने ये क्लास डीएलएड वाली भी लाइव कर दिया, तो एक बार इनको फिर से इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVRstudy में। जैसा कि आप सभी को पता है कि आप डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर के मैथ के लिए अब आए हैं, रात के दस बज चुका है। और आपको मैं बता दूं एक सीक्रेट बात, ये क्लास रात नौ बजे से चल रही है। और ये थंबनेल और टाइटल आपका डीएलएड का पड़ा है फोर्थ सेमेस्टर, जो लोग डीएलएड वाले क्लास में जुड़े हैं, लेकिन हम आपको पढ़ाएंगे इसमें वही बेसिक मैथ का जो हिस्सा चल रहा है। और जो बच्चे बेसिक मैथ में जुड़े थे विंटर बैच में, उनका तो सिस्टम से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझना है बस। और आपका डीएलएड के अकॉर्डिंग पढ़ाएंगे कल। आज डीएलएड वालों की क्लास जो है वो कैंसिल थी, तो मैंने सोचा कि आपको इसी में दिखा देते हैं। <clears throat> ठीक है, तो मैंने सोचा कि आपको इसी में दिखा देते हैं, सो मैंने इसी में आपको लाइव कर दिया। बढ़िया है। आज का टॉपिक है फैक्टर, एक नया टॉपिक शुरू हुआ है। डीएलएड वाले कैंडिडेट भी इसको प्यार से देखें, क्योंकि फैक्टर इसमें जो पढ़ाएंगे वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा और सभी के काम का है। ठीक है, बढ़िया है। चलो, तो फैक्टर करते कैसे हैं साथियों? जैसे ये फोर है ना, तो क्या करेंगे पता है? वैसे फैक्टर पढ़ने के पहले आपको भाज्य अभाज्य और सम विषम, प्राकृतिक पूर्ण, परिमेय अपरिमेय, वास्तविक संख्या, काल्पनिक संख्या पता होना चाहिए ना, हम्म? क्योंकि गुणनखंड जब हम करते हैं तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये संख्या किससे विभाज्य होगी। विभाज्यता नियम भी पता होना चाहिए। क्या कहना आपका? संख्या फोर है, ये सबसे पहले चेक करेंगे सम है या विषम है, फिर दूसरे पे चेक करेंगे ये भाज्य है कि अभाज्य है। अगर इन दोनों चीजों से हमें अच्छा आंसर मिला तो हम आगे इसको डिवाइड करते हैं। जैसे ये संख्या सम है, ठीक है, क्या है? सम संख्या है। दूसरा ये भाज्य है कि अभाज्य है, तो ये भाज्य है। और अगर सम संख्या है तो अक्सर प्रायः सभी दो से विभाज्य होती हैं। हम्म? दो का विभाज्यता नियम होता है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का अंक यानी अंतिम अंक जीरो, दो, चार, छह या आठ, इनमें से कुछ भी होता है तो वो दो से फुली डिवाइड होती है।
और इनका तो लास्ट का और शुरू का अंक सब वही है, तो दो से विभाजित होगा। मैं बिल्कुल बेसिक से सिखा रहा हूं आपको, बाकी तो हमको भी पता है, तुमका पता है, तो लड़कों को पता है चार कट जाए दो से, हाँ? तो कितना होगा, दो से ये डिवाइड होगा तो टू टू जा फोर, ओके। और फिर टू से इसको डिवाइड करेंगे वन, यानी फाइनल में आपका जो फैक्टर आएगा इसका पूरे इज्जत के साथ वो टू इंटू टू आएगा। ये है अभाज्य गुणनखंड। क्या है? अभाज्य गुणनखंड, प्राइम फैक्टर। इनका सिर्फ अगर गुणनखंड करें तो ऐसे होगा, फोर का वन टू फोर, ये क्या है? ये इसका गुणनखंड है। गुणनखंड का मतलब एक ऐसी संख्या, एक ऐसा नंबर जिससे भाग करने पर दी गई फलानी नंबर पूरा पूरा कट जाए, जीरो से फल आ जाए, तो वो उसका गुणनखंड यानी फैक्टर होती है। जैसे मैंने ले लिया अगर यहां पर 28, तो 28 का फैक्टर क्या क्या होगा पता है तुम्हें? वन होगा, टू होगा, फोर भी होगा, क्योंकि चार सत्ते अट्ठाईस होता है, सात भी होगा, चौदह भी होगा, अट्ठाईस भी होगा। ये सभी ऐसी संख्याएं हैं जिनसे अगर हम 28 को भाग करेंगे तो जीरो शेषफल आएगा। तो हम कह सकते हैं कि 28 के ये सभी गुणनखंड हैं। समझ में आ रहा ना सभी को? किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? हम्म, नेहा तिवारी, कोई लेट नहीं हुआ है, कोई बात नहीं, ठीक है। अभी तो क्लास शुरू हुई है, अभी कहाँ, जब तक क्लास बंद ना हो जाए तब तक कहाँ लेट है। चलो आओ, तो ये समझ में आया फैक्टर, फैक्टर की ये है कहानी। ये अभाज्य गुणनखंड हम यहां पर करके आपको बताए हुए थे, ओके। अब हम बात करते हैं साथियों एक और, अगर मैंने नंबर थोड़ा और बड़ा ले लिया, अब मिटा दूं इसको, वैसे क्या मतलब है ना, क्या करोगे इनको रख के? नहीं यार मत मिटाओ। ये सभी क्या है, पहले मैं लिख बना देता हूं, देखो ये है अभाज्य गुणनखंड और ये है सिर्फ गुणनखंड।
नाट अभाज्य, क्योंकि यहाँ पर चार क्या है, भाज्य संख्या है, अभाज्य नहीं है। तो इनके जो गुणनखंड है वो भाज्य भाज्य दोनों हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, बढ़िया, मस्त। चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं और गुणनखंड बता ही देते हैं, बाद में आगे उसको बताएंगे सम विषम भाज्य भाज्य। अच्छा, कितने लोग कह रहे हो? वैसे कहने को तो सब अलग अलग बात बताएंगे, जितनी मुंह उतनी बात, छोड़ो जाने दो। आओ देखो आगे। तो साथी मेरे, जैसे मान लीजिए अगर हमने कहा कि सोलह, अभी आसान आसान लेंगे, इनका अभाज्य गुणनखंड बताओ तो कैसे निकालेंगे जानते हो? सबसे पहले ऐसे सोलह लिखते हैं, उसके बाद क्या करेंगे, इनको देखेंगे सम संख्या है और भाज्य संख्या है, ठीक है। तो फिर हम क्या करेंगे, एफ ए, ठीक है, भाग करेंगे, दो अठे सोलह, घटाने पर आ गया जीरो। तो जिससे हमने भाग किया था, यानी वो संख्या जो भाजक थी वो यहां लिखते हैं सामने, और जो हमें ऊपर भागफल मिलता है वो भागफल यहां लिखा जाता है नीचे। हम्म, आ रहा है ना पिंकी राव, आ रहा कुछ? शीला कुशवाहा, किक्को नाम है इनका, बड़ा ट्रिकी है। हम्म, चलो आगे। फिर क्या करेंगे, दो से भाग करेंगे, फिर से देखो तो दो से आठ में भाग करोगे, जैसे ये तरीका था वैसे बार बार नहीं बताऊंगा मैं, ऐसे ही दो से फिर से आप आठ में भाग करोगे तो चार भागफल आएगा, तो यहाँ पे चार। अब फिर से इनमें भी वैसे ही भाग करेंगे तो दो दूना चार। ये प्रक्रिया बार बार अगेन एंड अगेन जाती है जब तक नीचे वन ना आ जाए। अब यहां पर देखिए सोलह के आगे चार बार ये दो शामिल है, ठीक है। ये हो गया सोलह का क्या, अभाज्य गुणनखंड। अगर हम सोलह के गुणनखंड की बात करें तो सोलह का गुणनखंड होगा one two four eight and सोलह। ये सोलह का गुणनखंड है जनाब नीचे वाला, क्योंकि सोलह में अगर दो से भाग करोगे, चार से करोगे, आठ से करोगे, सोलह से करोगे, तब भी जीरो शेषफल आएगा।
तो ये सभी क्या है? ये सभी सोलह के गुणनखंड है नीचे वाले, अभाज्य गुणनखंड नहीं है। लेकिन जो ऊपर आया वो क्या है? वो अभाज्य गुणनखंड है। तो मैं आपको एक साथ में बता रहा हूं गुणनखंड और अभाज्य गुणनखंड में क्या अंतर होता है, ठीक है। अभाज्य गुणनखंड में खासियत होती है कि उनका आपस में मल्टीपल करने पर वो संख्या बन जाती है और कोई भी उनका गुणनखंड फिर टूट नहीं सकता, बिल्कुल पूरी तरह से सीता सती गौरा पार्वती कैसे कहानी कोई सुना था वैसे हो जाती है। ये सभी अभाज्य संख्याएं हैं जितनी भी हैं सब अभाज्य हैं, लेकिन इसमें ये सब, ये भाज्य है, ये भी भाज्य है, ये भी भाज्य है, तीन संख्या भाज्य है, दो अभाज्य है, सॉरी अभाज्य नहीं है, एक जो है ना भाज्य ना अभाज्य है, ये ना भाज्य है ना अभाज्य है, याद रखना, सिर्फ दो अभाज्य है बस, वो बिरादरी से बाहर है। समझ गए सभी? तो एक बार हाँ बोल दें, यस। सभी समझ गए अच्छे से? हम्म, तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? गुणनखंड। क्या गुणनखंड यानी फैक्टर। तो सोलह का देख लिया, चलो आगे बढ़ते हैं। आइए गुणनखंड के इस क्रम में आगे बढ़ते हैं और सी नंबर इसको मान लो कुछ भी, वन टू ऑल। छोटा छोटा नंबर पहले करवाऊं या फिर हाई फाई? आ, कोई नंबर और बताओ जिसका गुणनखंड करें। हम्म, छह सौ चालीस का ले लो। अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड कैसे करेंगे? आइए छह सौ चालीस। सबसे पहले ये सम संख्या है और भाज्य संख्या है, इसके बारे में आपको ऐसे अगली क्लास में पढ़ाऊंगा। समभाज्य क्या होती है, अभाज्य प्राकृतिक बता दूंगा, अभी आप जान लीजिए मोटा मोटा। सम और भाज्य संख्या है तो दो से डिवाइड हो जाएगी, दो तिहाई छह, दो दूना चार, जीरो। इनको दो से करोगे तो दो एक कम दो, दो छंग बारह, ऐसे आगे बढ़ोगे अस्सी, फिर दो से ये चालीस, फिर दो से बीस, फिर दो से दस और फिर दो से पाँच, ठीक है, ओके। तो ये क्या हुआ? कुछ नहीं हुआ। तो ये 640 बराबर, इनको गिनिए, सात बार दो और एक बार पांच नीचे, ये क्या है? इनके अभाज्य गुणनखंड है मेरे भाई, क्या है? इनके अभाज्य गुणनखंड है, ये प्राइम फैक्टर हैं। जय किशन राजपूत, समझ में आ रहा है? हाँ? अजय सिंह कॉपी पेस्ट कर रहे थे क्या? पाँच मिनट वेट कर लीजिए। अंजना शर्मा वेरी गुड। हरीश स्वामी, सचिन, ठीक है भैया। अच्छा ये तो अभाज्य गुणनखंड था, इनका गुणनखंड कौन कौन बताएगा बताओ? चलो बहुत अच्छा, वेरी गुड। इनका गुणनखंड वन होगा, टू होगा, तीन भी होगा क्या? कोई भी संख्या जिनके अंकों का योगफल तीन से विभाजित होता है वो संख्या तीन से विभाजित होती है। इनके अंकों का योगफल दस होगा जो कि कभी तीन से विभाजित नहीं होगा, तो ये पूरी संख्या तीन से विभाजित नहीं होगी। चार से होगा? हाँ पक्का होगा। यार विभाज्यता नियम पढ़ाना बहुत जरूरी है फैक्टर के पहले, मैं क्या ही करूं, क्योंकि बड़े बड़े नंबर का फैक्टर करोगे तो विभाज्यता नियम बिना दाल नहीं गलने वाली। तो विभाज्यता नियम पढ़ाना जरूरी है पहले, पहले संख्या का परिचय, फिर विभाज्यता नियम, फिर ये। हम्म ठीक है। तो मैं ये बताना चाहता हूं कि 640 तीन से विभाज्य नहीं होगी पूरी तरह। क्यों? क्योंकि तीन का विभाज्यता नियम में इनके अंकों का योगफल तीन से विभाजित होना चाहिए। इनके अंकों का योगफल करोगे छह चार दस, दस में जीरो जोड़ोगे तो दस, यानी दस तीन से विभाजित नहीं है, तो 640 भी तीन से विभाजित नहीं होगी। भाग दे के देख लो, नहीं होगी। 640 चार से पूर्णतः विभाजित होगी। क्यों? क्योंकि चार का विभाज्यता नियम होता है कि संख्या के लास्ट के दो अंक मिलकर के जो संख्या बनेगी, अगर वो चार से विभाजित है तो पूरी संख्या चार से विभाजित होगी। तो ऐसा तो हो रहा है, हाँ ऐसा तो हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि चालीस जो है ना यार, चालीस चालीस तो विभाजित हो रही है ना चार से। सचिन समझ में आ रहा है? विपिन, ये का भैया, ये कौन नया लफड़ा होएगा? ओ एकदम गर्म हो रहा है जो वीडियो कैप्चर कार्ड है, बाकी ये तो मैकबुक तो नॉर्मल चल रहा है, इसीलिए मैं इसको मजबूत बनाया था। चलो आ गए। तो चार से विभाजित होगी पूरी तरह से, तो चार इसका फैक्टर होगा। पांच से विभाज्यता नियम कहता है कि लास्ट में अंक जीरो होना चाहिए, तो पांच से विभाजित होगी। हाँ होगी, देख लो।
तो पाँच भी होगा। छह से विभाजित तब होगी अगर वो संख्या दो और तीन दोनों से विभाजित हो तो छह से विभाजित ये कभी होगी नहीं, क्योंकि तीन से नहीं थी। सात का विभाज्यता नियम लास्ट के अंक का ज़ीरो मतलब डबल करके पूरी संख्या से घटाओ और बची हुई संख्या अगर सात से विभाजित है तो पूरी संख्या सात से विभाजित होगी। तो इनको भाग देखो, ये सात से नहीं होगी, आठ से भी हो जाएगी, नौ से भी नहीं होगी, दस से होगी, ग्यारह से नहीं, कभी नहीं, बारह से, बारह छंग बहत्तर, बारह पंचे साठ, चालीस नहीं होगा, तेरह से नहीं होगा, चौदह, बताओ कितने कितने से होगा और आगे। तो ये जितने भी संख्याओं से 640 पूर्णतः विभाजित होगी वो इसके फैक्टर होंगे। क्या होंगे? गुणनखंड होंगे। ठीक है, हिना खातून बहुत अच्छा आपने वो ट्रिक लगाया, अभी तो फिलहाल बेसिक हो रहा है। ठीक है, हाँ 640 के कुल कितने फैक्टर होंगे तो ये जानने के लिए मैं शायद पिछली वीडियो भी डाला था चैनल पे ना, ट्रिक वाला, कि कैसे जाने किसी भी संख्या के कुल कितने फैक्टर होंगे, बताया था। क्या करते थे पता है? दी गई संख्या का अभाज्य गुणनखंड करते थे और उनकी घात के रूप में लिखते थे, है ना। इनका घात रूप में लिखोगे कितना आएगा? सात घात है ना, घात में एक जोड़ लेते थे आठ, हाँ ऐसे तो निकालते हैं ना कुल कितने फैक्टर होंगे। चलो इसको तो नीचे कर देता हूं, पहले ये बता दूं कि इसके कुल कितने फैक्टर होंगे कैसे जानते हैं। समझिए थोड़ा सा रुक के, स्टेप एक स्टेप रुक के समझिए। जैसे अगर ये संख्या बारह है तो बारह one two three four six और ट्वेल्व, इन सबसे डिवाइड है इतने से, यानी बारह के कुल मिला करके छह फैक्टर हैं। बोलो हाँ नहीं, बारह के कुल छह फैक्टर हैं। तो इसी तरीके से साथियों इसके 640 के कुल कितने फैक्टर होंगे ये जानने का एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है देखो, यहां दी गई जो संख्याएं थी इनको घात रूप में लिखो तो दो का घात सात और पांच का घात एक बनेगा, ठीक है। और फिर घात में एक जोड़ दीजिए और गुणा कर लीजिए, तो सात में एक जोड़ोगे आठ, पांच एक घात में एक जोड़ोगे तो दो ही, तो कुल इसके सोलह फैक्टर होने चाहिए। बिपिन समझ में आ रहा है? नेहा तिवारी, गंगदीप, हम्म, डीसीआई।
ये बेसिक मैथ है, यहाँ पे ट्रिक का कोई काम नहीं है बाबू, ठीक है। ये कितने फैक्टर होंगे इसको जानने के लिए शॉर्टकट में मैं बताया, बाकी इसका कोई मतलब नहीं यहाँ पे, ठीक है। तो इसके सोलह फैक्टर होंगे। तो इसी तरीके से आप इनके फैक्टर निकालेंगे, पकड़ेंगे एक एक और रख देंगे, ठीक है। One two four five eight ten, और कितने से कटेगा ये बताओ? सोलह, बत्तीस, चौसठ, तीन दो पाँच, आ, तीन आठ, एक नौ, नौ फैक्टर तो हम निकाल ही लिए। हाँ? एक छह सौ चालीस तो होबे करेगा, एक तीन सौ बीस होगा, एक एक सौ साठ भी होगा कि नहीं? तीन सौ बीस, डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ साठ से कटेगा क्या ये? भाग देख के देखो। अरे एक सौ साठ, छह सौ चालीस में एक सौ साठ से भाग करोगे, जीरो जीरो कट गया, सोलह चौका चौसठ सही है, कटेगा तो क्या होगा? एक सौ साठ तो होगा ही। अरे भाई अस्सी भी होगा ना इसके नीचे, अस्सी भी होगा, अस्सी के नीचे चालीस भी होगा, चालीस के नीचे बीस भी होगा। तो थोड़ा सा सीरियल पे नहीं चल रहा, फिर भी क्या हुआ, बीस भी इसका फैक्टर है, चालीस भी है। ए भाई इन सबका मल्टीपल के रूप में होगा, समझ रहे हो? हाँ अब समझ में आया। देखो देखो फैक्टर कैसे निकालेंगे, समझो बहुत प्यार से, अब आ गया मेरे दिमाग में। अगर आठ इसका फैक्टर है तो आठ का डबल भी इसका फैक्टर होगा, यानी सोलह, ठीक है। और सोलह का डबल भी इसका फैक्टर होगा, यानी बत्तीस, और बत्तीस का डबल भी इसका फैक्टर होगा, यानी चौसठ, ठीक है। और चौसठ का डबल एक सौ अट्ठाईस भी इसका फैक्टर होगा कि नहीं? होना चाहिए। भाग दे के देखो, मुझे पूरा उम्मीद है होगा। एक सौ अट्ठाईस होगा कि नहीं, एक बार करके देखो। एक मिनट यार, ये लाख हो जाता है फोन, कमेंट दिखता नहीं, रुको। बिल्कुल होगा। चलो पांच बार जाएगा ना ये, तो मिल गया, सारा पकड़ में आ गया सब। चालीस भी होगा, अस्सी भी होगा, एक सौ साठ भी होगा, तीन सौ बीस भी होगा और एक सौ अट्ठाईस भी होगा।
एक सौ अट्ठाईस दूना, एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन भी इसका फैक्टर होगा, होना चाहिए। भाग दे के देखो, दो सौ छप्पन नहीं होगा, लेकिन यार यहीं गड़बड़ा जाएगा, यहीं से उल्टा हो रहा है। एक सौ अट्ठाईस का दूना दो सौ छप्पन नहीं होगा, तो कितने हो गए, सोलह हो गए कि नहीं? तीन दो पाँच चार नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह तो पकड़ लिए गुरु, सोलह भी पकड़ लो, ये छह सौ चालीस लो, कहाँ बचा है? मुझे उम्मीद नहीं थी कि सोलह हम निकाल पाएंगे, लेकिन निकाल दिए ना। किशन पाल जी बहुत बहुत वेलकम है। अजय सिंह नंबर स्क्रीन पे चल रहे हैं, उन पे संपर्क करिए, यहाँ पे नहीं बताया जाता है, सबका अलग अलग काम है बाबू, ठीक है, बताने वाले अलग हैं। तो ये समझ में आ गया सभी को, सोलह हो गए। विशाल पासवान बहुत अच्छा, लास्ट में 640 लिखाता हूँ। हाँ यहाँ पे थोड़ा सीरियल आगे पीछे हुआ है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ये सभी इनके फैक्टर हैं, बाकी सीरियल से लिख लोगे तो अच्छी बात। क्या पढ़ रहे हैं? अभाज्य गुणनखंड, टॉपिक है फैक्टर, वैसे गुणनखंड, और थोड़ा सा इसमें दुर्भाग्य है कि आपको पहले सम संख्या, विषम संख्या, भाज्य, अभाज्य, प्राकृतिक पूर्ण, अभाज्य संख्या, ये सब आना चाहिए, तो आपके लिए ये आसान हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े। अब बहुत ही छोटा सा नंबर है 320। अच्छा पहले ये बताओ 320 के कुल कितने फैक्टर होंगे? कुल कितने फैक्टर होंगे पहले जानेंगे तब तो निकालेंगे कितने होंगे, नहीं तो छूट जाएगा इकट्ठी। आओ देखो कैसे जानेंगे। सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड निकालते हैं। अभाज्य गुणनखंड के बाद हम ट्रिक से जान लेते हैं कि इसके कुल कितने फैक्टर होंगे। देखो कैसे अभाज्य गुणनखंड ऐसे निकालते हैं, आपको पता है इसका आधा सोलह, इसका आधा आठ, ठीक है। तो 320, एक दो तीन चार पाँच छः, कितना छः, छह बार है ना, तो दो का घात छः, पांच की घात एक। देखो भाई घात में क्या करेंगे हम, ये निकाल रहे हैं कि इनके कुल कितने फैक्टर होंगे, कुल कितने। तो अभाज्य गुणनखंड करेंगे, घात रूप में लिखेंगे, घात में एक जोड़ेंगे, इसमें घात में एक जोड़ेंगे, यानी इसके कुल चौदह गुणनखंड होंगे। कितने होंगे? फोर्टीन गुणनखंड होंगे। देखो ये ट्रिक अच्छी है ना, लेकिन मैं बेसिक मैथ पढ़ा रहा हूं, ये ट्रिक नहीं पढ़ा रहा हूं। ये ट्रिक मैंने इसलिए बीच में दे दिया कि आप जान सको इसके कुल कितने फैक्टर हैं, और जान जाओगे तो पकड़ पकड़ लाओ खोद खोद के कि हाँ उतने पूरा करो। बीरू बाबू पढ़ लो तो मत। समझ में आ रहा है? अंश यादव आ रहा समझ में? अंजना यादव जी बहुत बहुत वेलकम है। शीला, विशाल, सभी को आ रहा है? बढ़िया। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। तो इनके हम अब गुणनखंडवा तो खोजेंगे, चौदह ठीक कहाँ है? तीन सौ बीस के चौदह गुणनखंड खोजो। चलो तीन सौ बीस चौदह गुणनखंड खोजो इनके, फोर्टीन, बिना खोजे जाना नहीं। आओ चलो खोज करते हैं। वन टू, गांव में घास खोदना को ही शहर में रिसर्च कहते हैं। पढ़ा है कहीं? हम्म, सही बात। गांव वाले जो खेल खेल में कर जाते हैं, शहर वाले उसको रिसर्च और बड़े बड़े नाम देते हैं, मतलब जो लोग हम लोग बचपन में कर चुके हैं। चलिए बीच में ये बात पता नहीं कहां से आ गई। अब ये संख्या तीन से डिवाइड होगी, बिल्कुल होगी, क्योंकि अंकों का योगफल तीन से डिवाइड है। तीन दो पांच और जीरो कहाँ आएगा था? नहीं होगी तीन से, नहीं होगी। चार से बिल्कुल होगी, पांच से तो होगी ही, जन्मसिद्ध अधिकार है। छह से भी नहीं होगी, क्योंकि अगर तीन से नहीं है तो फिर छह से भी नहीं है, सात से भी नहीं होगी। ए भाई देखो बहुत अच्छा जुगाड़ बताऊं तुमका, का जितना मिला है ना इन्हीं का डबल ट्रिपल करो, सब मिल जाएंगे। कैसे?
देखो अगर इसका गुणनखंड सॉरी चार है ना, तो इसका फैक्टर आठ भी होगा, पक्का होगा। और अगर आठ है तो सोलह भी होगा, हाँ पक्का होगा। सोलह है तो लगे हाथ बत्तीस भी होगा। अरे देख भी लेना एक नजर, ये नहीं कि हाँ होगा होगा, ऐसा नहीं है, लेकिन ये है सब करके देखो। आठ से भाग करो कट जाएगा, सोलह से करोगे कट जाएगा, बत्तीस से करोगे कट जाएगा। चौंसठ भी होगा क्या? तो का का लागत है, चौंसठ होए, अभी छोड़ो चौंसठ जाने दो। इनका डबल करिए, अगर पाँच है तो इनका फैक्टर दस भी होगा, बिल्कुल है, बीस भी होगा, बिल्कुल है, चालीस भी होगा, अस्सी भी होगा। अरे देख लो ना, इसे हवा में थोड़े कह रहे हैं या या देखो आठ चौक बत्तीस, अस्सी भी होगा तो फिर एक सौ साठ भी होगा और तीन सौ बीस तो होगा ही। देखो चौदह होएगा क्या यार इतने में? ये कितना था यार, तेरह चौदह, चौदह निकाले रहा, अब ज्यादा है ये नहीं ना। चार तीन सात, तीन दस, तीन तेरह, एक ही छूटा है। कौन छूटा भाई? ए फलाने कौन छूटा है? चौसठ भी होगा का? चौसठ भी होगा। बत्तीस एक कम बत्तीस कहाँ होगा? जीरो बचने जाएगा, नहीं होगा चौसठ। एक ही छूटा है कोई, दिमाग लगाओ फटाफट दौड़ा के पकड़ो, जवाब दीजिए फटाफट। कन्हैया लाल बाबू यहाँ पे मैथ जो पढ़ाया जा रहा है वो बेसिक लेवल है और रेगुलर क्लास में डाउट नहीं होगा। एक ही छूटा है कोनो यार भाई, निकाल लो आप लोग तो अच्छी बात है, छुट्टी करो। दिमाग लेकिन लगौबे ना करेंगे तो ताक रहे हैं इसे सुखवा जैसे, हम लिख देवे ते उतार लिए। दिमाग तो झोलम डक के टांगे आया है खूंटी में ना। इतना देर से बोल रहे हैं कौन छूटा है कौन नहीं बता रहा। एक कोनो छूटा है, चौसठ नहीं कटेगा, चौसठ से कटेगा क्या यार ये? शायद मिस्टर अर्थ लवर, मुझे भी वही लग रहा है, मैं नहीं काट पा रहा था क्या फिर?
हाँ यार चौसठ पंचे होता है, क्या दिमाग का दही बना के रखे हो, चौसठ भी होगा। ये लो, तो काहे हम हार मान ले एक बार हो, ऐसे करें ना, डिवाइड करो इनको, आठ से डिवाइड करो, आठ अठाई चौसठ, आठ, ये देखो ये ये हुआ ना, हार काहे मान लेते हो, हो गया खत्म, चलो। अरे वही ना, किसी के सहारे की जरूरत होती है कभी कभी। तो ये था क्या, ये था गुणनखंड वाला चैप्टर। मैंने आपको सिखाया कि आप फैक्टर कैसे निकालेंगे, फिर मैंने आपको ये भी सिखाया कि किसी भी संख्या के कितने गुणनखंड हो सकते हैं, उसकी ट्रिक बता दिया। आप कोनो भी संख्या देखो, इनके कितने गुणनखंड हो सकते हैं बता दो फट से। जैसे देखो आजकल ज्योतिषी लोग तुम्हारे हाथ देख के बता देते हैं तुम्हारे कितना लड़का पैदा होगा। हमें तो नहीं लगता ये सही लॉजिक है। हाँ? और देखो उन लोगों के जिन लोगों के अनलिमिटेड होते हैं, वो कहते हैं भगवान की देन है, भगवान का प्रसाद है, हम ले रहे हैं। क्या ही कहूँ मैं क्लास में, प्रसाद अगर लेना बंद कर दो तुम जो रियल में ले रहे हो तो फिर वो नहीं होंगे। ये हो गए।